Hello student, this is your next lecture of the cell the unit of life, कोशिका जीवन की इकाई। लास्ट लेक्चर के लास्ट लेक्चर में अपनों ने जो है पढ़ा था कि पूरा कंप्लीट एक प्रोकैरियोटिक कोशिका, प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंदर एग्जांपल लिया था बैक्टीरिया का। इस लास्ट लेक्चर को आप अच्छे से एनालाइज कर लें कि इसके अंदर पूरा कंप्लीट बैक्टीरिया का पूरा आपने अध्ययन किया था, जिसके अंदर जीवाणु के अंदर मिलने वाले पूरे कंप्लीट आउटर बाउंड्री के अंदर आपको ग्लाइकोकैलिक्स देखने को मिलता है, कोशिका भित्ति एंड कोशिका झिल्ली। उसके बाद जो इसका इनर कंपार्टमेंट है, उसके बाद जो आपने इसका इनर कंपार्टमेंट जिसमें उसका nucleoid, plasmid, mesosomes and chromatophores, इन सभी को आपने अच्छे से स्टडी किया। फिर फर्दर इनके वर्क, ये सारे वर्क आपको अच्छे से वन बाय वन पता होने चाहिए। NCERT के अंदर जो डिफाइंड इसके अंदर सबसे लास्ट में दो पैराग्राफ दिए हुए हैं, एक दिया हुआ राइबोसोम का और एक दिया हुआ अंतर्विष्ट पिंड। राइबोसोम और अंतर्विष्ट पिंड वो दोनों पॉइंट भी आपके क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए, क्योंकि वहां से हर साल क्वेश्चन आता ही आता है। तो I think पूरा प्रोकैरियोटिक कोशिका जो है आपने अच्छे से पढ़ा होगा और NCERT से line to line word to word आपने अच्छे से देखी होगी। फिर भी अगर आपको NCERT की लाइंस में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप इसी सेशन के जो कमेंट बॉक्स के अंदर अपने कमेंट्स कर सक-, कर सकते हैं और आपके रिस्पेक्टिव व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। बट स्टिल अपने जो है आगे प्रोसीड करते हैं। आज जो आपको पढ़ना है वो है Eukaryotic कोशिका। Eukaryotic कोशिका के बारे में जो है स्टार्ट करने से पहले कुछ पॉइंट्स मैं आपको क्लियर कर दूं कि अपने कैसे प्रोसीड करेंगे through out of, uh, eukaryotic cell. Eukaryotic मतलब ससीम के अंदर की कोशिका, ठीक है। चाहे आप बात करते हैं लाइक स्टार्टिंग के अंदर मैं बात करता हूँ पं-, पंच जगत जो प्रणाली आप पढ़ते हैं, कौन सी जो आर एच विटेकर ने दी थी, कौन सी जिसमें Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia आते हैं, ठीक है। मोनेरा जो है वो क्या है, वो, अ, एक यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक जो है उसका पूरा कंप्लीट आपको जगत के बारे में बताया था कि मो-, जिसके अंदर पूरे कंप्लीट क्या आएंगे, यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक सेल, कि एक कोशिकीय असीम के अंदर की जो जीव है वो सारे कहाँ आएंगे, मोनेरा। एक कोशिकीय ससीम के अंदर की जो जीव है वो कहाँ आएंगे, प्रोटिस्टा। उसके बाद फंजाई, प्लांटी एंड एनिमेलिया के अंदर क्या आएंगे, मल्टी सेलुलर Eukaryotic सेल्स। क्या आएंगे, बहुकोशिकीय ससीम के अंदर की कोशिकाएं कहाँ आती हैं, फंजाई के अंदर, फिर फर्दर प्लांटी और लास्ट किसमें है, एनिमेलिया। तो ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से कंसीडर करके चलने हैं। मैं यहाँ पे Eukaryotic सेल की जिसकी बात करूंगा उसके अंदर फंजाई, प्लांटी, एनिमेलिया ये इन सबको कवर करेगा, इवन आपके प्रोटिस्टा को भी कवर करेगा। बेसिक फीचर्स जो हैं वो सबके अंदर सेम रहते हैं, तो वही बेसिक फीचर्स जो आपको पढ़ने हैं। NCERT के अंदर भी गिवन है कि चाहे आप आउटर बाउंड्री की या कुछ एक, अ, इसके जो करेक्टरिस्टिक है उस वो डिफरेंट हो सकते हैं, बट इंटरनल जो इनके मूलभूत जो इनकी संरचनाएं होती हैं इंटरनल, वो सब कुछ सेम रहती है। चाहे वो प्रोकैरियोटिक सेल हो तो प्रोकैरियोटिक से कंपेयर करें उन सब में सेम रहेगी, चाहे वो Eukaryotic कोशिका हो तो Eukaryotic कोशिका के अंदर Protista, Fungi, Plantae and Animalia आप किसी में भी चले जाइए हर जगह आपको सेम देखने को मिलता है। तो कुछ बेसिक्स जो हैं वो पहले आप क्लियर कर लें कि कैसे अपने Eukaryotic सेल के अंदर प्रोसीड करने वाले हैं। <clears throat> अच्छे से एनालाइज करें। एक आउटलाइन जो है वो मैं बता रहा हूं आपको Eukaryotic सेल्स की, ठीक है।
Eukaryotic cell क्या है ये? एक ससीम केंद्र की कोशिका। इसके अंदर आपको पढ़ना क्या क्या है, किस तरीके से अपने प्रोसीड करेंगे वो आप अच्छे से पहले समझ लें। देखो, एक सेल की अगर मैं बात करता हूं, एक सेल की अगर मैं बात करता हूं कोशिका, तो कोशिका को फर्दर कितने पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर सकता हूं। एक यूकैरियोटिक कोशिका की, की बात कर रहा हूं मैं अब, यहाँ पे किसको लेकर के चल रहा हूं मैं, एक यूकैरियोटिक कोशिका को ही लेकर चल रहा हूं, आप अच्छे से समझें। यूकैरियोटिक कोशिका की बात की जाती है तो यूकैरियोटिक कोशिका का एक पार्ट किसको डिनोट करता है, उसके केंद्रक को। सबसे इनर साइड के अंदर उसके अंदर क्या देखने को मिले आपको, केंद्रक, वो मैंने अलग से डिफाइन कर दिया है। इसके बारे में आप पूरा कंप्लीट अलग से पढ़ेंगे, न्यूक्लियस, और टिल उस लेवल तक पढ़ेंगे कि आपका जो कोशिका चक्र है, कोशिका विभाजन वाला जो चैप्टर है, उसके बेसिक्स भी आपको इस केंद्रक के साथ साथ जो है वो क्लियर हो जाएंगे। सेकंड, इसके अंदर आपको पढ़ना है कोशिका के अंदर जो बाहरी सतह, आपको सेल बाउंड्री जो देखने को मिलती है, <clears throat> जो बाह्य आवरण, क्या बोल सकता हूं मैं इसको, बाह्य आवरण। अब बाह्य आवरण की अगर बात करते हैं तो कोशिका झिल्ली तो आपको हर किसी के अंदर देखने को मिलेगी, कोशिका झिल्ली तो आपको हर किसी के अंदर देखने को मिलेगी। ये किसको नोट कर रहा है, ये बाह्य आवरण को। ये किसको डिनोट करता है, इसके केंद्रक को। और बाह्य आवरण के अंदर इसको क्या बोलेंगे, आउटर बाउंड्री। अब क्या है ये आउटर बाउंड्री, अच्छे से आप समझें। In case of, in case of prokaryotic cell, in case of prokaryotic cell आपको क्या देखने को मिलता है, ग्लाइकोकैलिक्स। क्या देखने को मिलता है, ग्लाइकोकैलिक्स। ये मैं आपको ऑलरेडी कल डिफाइन कर चुका हूं, ग्लाइकोकैलिक्स। सेकंड नंबर आपको क्या देखने को मिलेगी, कोशिका भित्ति, जिसको क्या बोलते हैं, Cell Wall. क्या देखने को मिलेगी, Cell Wall, कोशिका भित्ति। चाहे वो आप फंजाई की बात करें या फिर प्लांटी की बात कर लें या फिर मोनेरा की आप बात कर लें या फिर प्रोटिस्टा की बात कर लें, आपको कहीं ना कहीं Cell Wall जो है वो देखने को मिलेगी ही मिलेगी। आप कहेंगे क्या इन सभी में होती है? कुछ एक मेंबर्स ऐसे हैं जिनके अंदर Cell Wall प्रेजेंट नहीं होती, लाइक प्रोटिस्टन्स के अंदर भी आपको देखने को मिल जाएंगे, but still Monera, Protista, fungi और जो आपके प्लांटी है वहां तक आपको Cell Wall देखने को मिलती ही मिलती है। और मोनेरा के अंदर एक एक्स्ट्रा लेयर ग्लाइकोकैलिक्स आपको देखने को मिलेगा। बट इसके अलावा जो अब मैं यहाँ लिखने वाला हूं, लाइक सेल मेम्ब्रेन, इसको क्या बोलते हैं, कोशिका झिल्ली। क्या बोला जाता है, कोशिका झिल्ली। ये आपको हर एक ऑर्गेनिज्म के अंदर देखने को मिलेगी ही मिलेगी। मीनिंग कोशिका झिल्ली क्या है, कोशिका झिल्ली यूनिवर्सल है। क्या है, यूनिवर्सल है। ये आपको इसके अंदर कंपोनेंट भी लाइपोप्रोटीन बताया था कि सेम ही आपको देखने को मिलता है। ये किसको बताता है, ये बताता है इसकी कोशिका भित्ति को। किसको बताता है, कोशिका भित्ति को। और फर्स्ट फर्स्ट जो है ये किसको बताता है, इसके ग्लाइकोकैलिक्स। ये मैं ऑलरेडी आपको डिफाइन कर चुका हूं।
ग्लाइकोकैलिक्स, ठीक है। नेक्स्ट, केंद्रक के अंदर आप क्या क्या पढ़ने वाले हैं? केंद्रक आवरण, केंद्रक आवरण जिसके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आप पढ़ेंगे, जो आउटर साइड के अंदर एक double membrane bound cell organelle की तरह ये कंसीडर होता है। क्या होती है? Nuclear membrane. सेकंड नंबर इसके अंदर आपको पढ़ना है न्यूक्लियोप्लाज्म, केंद्रक द्रव्य, केंद्रक द्रव्य, और केंद्रक द्रव्य के अंदर मिलने वाली जो संरचनाएं हैं जिसके अंदर मेनली आपको क्या पढ़ना है? क्रोमेटिन। मेनली आपको क्या पढ़ना है? क्रोमेटिन मटेरियल। यहां लिख देता हूं मैं थर्ड नंबर क्रोमेटिन, जो आपको main पढ़ना है इसके अंदर। वैसे तो मैं इसको न्यूक्लियस, न्यूक्लियोप्लाज्म, केंद्रिका वगैरह ये सब कुछ लिखता हूं, बट स्टिल आपको सिंपल बता दिया केंद्र के अंदर अपने क्या क्या पढ़ने वाले हैं। अब समझिए आप, कोशिका का जो main पार्ट है, इसको मैं जो main मतलब कि कोशिका में इसके अलावा केंद्रक और इसके बाह्य आवरण के अलावा वो क्या देखने को मिलेगा? कोशिका द्रव्य। क्या देखने को मिलेगा? कोशिका द्रव्य। आपको भी बताया था कि कोशिका द्रव्य जो होता है उस वो main एरिना होता है कि इसकी जितनी भी सेलुलर एक्टिविटीज होती हैं, मैक्सिमम सेलुलर एक्टिविटी आपको कहाँ देखने को मिलती है? इसके साइटोप्लाज्म में। किसमें? साइटोप्लाज्म में। साइटोप्लाज्म को टू पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया गया है। कौन कौन से हैं दो पार्ट इसके, आप अच्छे से एनालाइज करें। एक पार्ट है इसका ट्रोफोप्लाज्म, एक पार्ट है इसका ट्रोफोप्लाज्म। क्या बोलते हैं इसको? ट्रोफोप्लाज्म, ठीक है। और सेकंड पार्ट जो इसका वो क्या है? हाइलोप्लाज्म। हिंदी इंग्लिश के अंदर इसको यही बोला जाता है, हाइलोप्लाज्म एंड ट्रोफोप्लाज्म, ठीक है। अब सुनिए, ट्रोफोप्लाज्म क्या पार्ट है? ट्रोफोप्लाज्म पार्ट आप अच्छे से समझें इसको पहले कि एक सेल है, उस सेल के अंदर से मैं अगर न्यूक्लियस बाहर निकाल दूं, उस सेल में से मैं न्यूक्लियस बाहर निकाल दूं और उसकी आउटर बाउंड्री को अगर मैं अलग कर दूं तो बचा हुआ पार्ट क्या है इसका? बचा हुआ पार्ट क्या होगा इसका? साइटोप्लाज्म, कोशिका द्रव्य। अब उस कोशिका द्रव्य में नंबर ऑफ कोशिकांग आपको देखने को मिल रहे हैं, छोटे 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 सेल ऑर्गेनल्स आपको देखने को मिल रहे हैं। उसके अलावा जो उसके अंदर मटेरियल लाइक थ्रेड लाइक जितने भी मटेरियल आपको देखने को मिलेंगे, सूक्ष्म तंतु, सूक्ष्म नलिकाएं, इंटरमीडिएट फिलामेंट, वो सारे किसको डिनोट करते हैं? वो उसके डिनोट, वो डिनोट करते हैं उसके हाइलोप्लाज्म को। बट जहां आपको कोशिका अंगक और अदर छोटे छोटे जो अंतर्विष्ट पिंड वगैरह आपको देखने को मिलते हैं, वो किसको डिफाइन करते हैं? इसके, इसके ट्रोफोप्लाज्म को। तो इसको दो भागों में जो फर्दर विभाजित कर रहा हूँ। कौन कौन से दो पार्ट हैं? एक वो पार्ट जिसके अंदर इसके कोशिका अंगक आपको देखने को मिलेंगे, क्या देखने को मिलेंगे? इसके कोशिका अंगक। और सेकंड पार्ट वो जिसके अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा? इसके अंदर अंतर्विष्ट पिंड। क्या देखने को मिलेंगे? अंतर्विष्ट, जिनको बोलते हैं इंक्लूजन बॉडी। क्या बोलते हैं? इंक्लूजन बॉडीज। और ये क्या है? कोशिका अंगक, कोशिका अंगक, कोशिका अंगक in the sense like cell organelles.
ये क्या है? इंक्लूजन बॉडीज, ठीक है। अब फर्दर इसको आगे कैटेगराइज अगर अपने करते हैं, लाइक कोशिका अंगक में क्या क्या आएगा वो पूरा कंप्लीट आप अच्छे से देख लें। जो जो आपको पढ़ने, कोशिका अंगक के अंदर आपको जो मेजर सेल ऑर्गेनेल है, मेजर सेल ऑर्गेनेल के अंदर सबसे पहले माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया हिंदी इंग्लिश में ऐसे ही इसको लिखते हैं। सेकंड नंबर पे गोल्जी बॉडी, गोल्जी काय, Golgi body. Third number endoplasmic reticulum, endoplasmic अंतःप्रद्रव्यी जालिका, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अंतःप्रद्रव्यी जालिका। लवक, प्लास्टिड्स जो आपको पढ़ने हैं, वैक्यूल, रिक्तिका जिसको बोलते हैं। फिर फर्दर अगर बात करते हैं लाइसोसोम, लाइसोसोम, सीलिया, फ्लैजिला, कशाभिका एंड पक्ष्माभिका, पक्ष्माभिका एंड कशाभिका, सीलिया एंड फ्लैजिला, सेंट्रोसोम, तारककाय, माइक्रोबॉडीज, छोटे छोटे जो पैकेट्स देखने को मिलते हैं जिनको बोलते हैं माइक्रोबॉडीज, ये सब आ जाएँगे। नंबर ऑफ सेल ऑर्गेनल्स है जितने आपको मैंने यहाँ लिखा है, लाइक माइटोकॉन्ड्रिया आपको पढ़ना है, गोल्जी बॉडी आपको पढ़ना है, endoplasmic reticulum, plastid, vacuole, lysosome आपको पढ़ना है, जो इसके अंदर, अ, सीलिया एंड फ्लैजिल आपको पढ़ना है, centriole, centrosome, centriole and microbodies, ये तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं। इसके अलावा राइबोसोम लिख देता हूं मैं। रिजिड मत होना कि एक आधा जो यहाँ पे अगर कम लिखा जाए, कोई ऐसा ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। आपको पता होना चाहिए कि कोशिका के अंदर उसके कौन-कौन से कोशिकांग आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अब आगे अपने चलते हैं कि ये कोशिकांगक अपने को पढ़ने ही पढ़ने। इसके अलावा ये अंतर्विष्ट पिंड क्या है, इनको फर्दर मैं जो है कैटेगराइज कर रहा हूँ। अंतर्विष्ट पिंड ऐसे भी हो सकते हैं लाइक कोशिका के स्रावी पदार्थ, स्रावी पदार्थ के अंदर जैसे लाइक, अ, प्लांट सेल के अंदर मकरंद का सिक्रीशन या फिर कुछ कलरिंग पिगमेंट रंगा पदार्थ का सिक्रीशन होना, या फिर एक्सक्रीटरी, अ, पदार्थ भी हो सकते हैं। एक्सक्रीटरी पदार्थ के अंदर उत्सर्जी जो पदार्थ होते हैं वो भी हो सकते हैं। उत्सर्जी पदार्थ के अंदर एल्केलॉइड हो सकते हैं, गोंद हो सकते हैं, जो सेल को नहीं चाहिए वो क्या होंगे, उत्सर्जी पदार्थों के अंदर कंसीडर हो सकते हैं। तो संचित पदार्थ भी हो सकते हैं। संचित पदार्थ के अंदर आपको कार्बोहाइड्रेट देखने को मिल जाएगा, फैट हो गया है या फिर, अ, प्रोटीन्स हो गए हैं जो, अ, सेल के अंदर क्या हो सकते हैं, स्टोर हो सकते हैं। तो इसको मैंने थ्री कैटेगरीज के अंदर डिवाइड कर रहा हूँ। कौन कौन सी थ्री कैटेगरी है वो आप अच्छे से देख लें। एक एक एग्जाम्पल जो है उन कैटेगरी के मैं फर्दर लिख दूंगा।
फर्स्ट नंबर मैं लिख देता हूँ यहाँ पे संचित पदार्थ। क्या है? संचित पदार्थ। संचित पदार्थों को क्या बोला जाता है? रिजर्व मटेरियल। रिजर्व मटेरियल के अंदर क्या क्या हो सकता है? कार्बोहाइड्रेट हो सकता है। क्या हो सकता है? कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, ठीक है। रिजर्व मटेरियल के अंदर आपके fat and oil, fat and oil हो सकते हैं। इवन प्रोटीन्स भी क्या हो सकते हैं? रिजर्व हो सकते हैं। नंबर ऑफ आपको जो है संचित पदार्थ देखने को मिलेंगे। उत्सर्जी पदार्थों की अगर बात करें, सेकंड नंबर पे अगर मैं बात करता हूं, लाइक उत्सर्जी पदार्थ, उत्सर्जी पदार्थों के अंदर कोशिका के अंदर जो नहीं चाहिए, लाइक एल्केलॉइड्स, एल्केलॉइड्स, रेजिन, गोंद, गम जिसको बोलते हैं गोंद, नंबर ऑफ जो है सब्सटेंसेस हो सकते हैं जो सेल को रिक्वायर्ड नहीं है, एक्सेट्रा मैं यहाँ लिख दे, लिख दिया मैंने। नंबर ऑफ सब्सटेंसेस जो सेल को रिक्वायर्ड नहीं है, उसकी नॉर्मल वर्किंग के लिए रिक्वायर्ड नहीं है। होता क्या है कि एक कोशिका के अंदर दो तरीके के आपको जो है उपापचय जो है आपको देखने को मिलते हैं, जो आप पढ़ते हैं secondary metabolite and primary metabolites. Primary metabolites वो होते हैं जो कोशिका के अंदर कोशिका के जो डेली रूटीन के वर्क है, मतलब उसके मेटाबॉलिक एक्टिविटी को जो है किसी भी तरीके से कोई प्रॉब्लम ना हो, वो अगर कंटिन्यूएशन के अंदर चल रही है और उसके लिए रिक्वायर्ड जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं वो उसके प्राइमरी मेटाबोलाइट्स के अंदर कंसीडर होते हैं। और कोशिका के द्वारा सिक्रीट किए हुए ऐसे पदार्थ जो सेल को रिक्वायर्ड नहीं है, सेल की डेली रूटीन की जो एक्टिविटी है उसके अंदर किसी भी तरीके से कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेंगे, वो होते हैं इसके उत्सर्जी पदार्थ। उसके अलावा स्रावी पदार्थों के अंदर, स्रावी पदार्थ, स्रावी पदार्थों के अंदर जो है लाइक कलरिंग मटेरियल, रंगा पदार्थ जिसको बोलते हैं, कलरिंग मटेरियल आ गया, या फिर नेक्टर, मकरंद जिसको बोलते हैं, ये ये हो सकते हैं। तो नंबर ऑफ एग्जांपल्स मैंने आपको यहाँ पे बता दिए हैं, ये एग्जांपल्स आप अच्छे से देख लें, जितने याद रहें ठीक है, वरना धीरे धीरे जैसे जैसे अपने चैप्टर्स के अंदर प्रोसीड करेंगे वैसे वैसे आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। तो I think यहाँ तक बेसिक्स जो हैं कि हम एक यूकैरियोटिक ससीम केंद्रीय कोशिका के अंदर पढ़ने क्या क्या वाले हैं वो आपने अच्छे से देखा होगा। आज जो आपको मेनली पढ़ना है, आज मैं एक यहाँ से जो है उठा लेता हूँ, आपने ग्लाइकोकैलिक्स आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ग्लाइकोकैलिक्स जो है मैं डिफाइन कर चुका हूं कि ये स्लाइम लेयर होती है और ये कैप्सूल की फॉर्म में देखने को मिलता है। अब इन डिटेल आपको सेकंड पढ़ना है Cell Wall. यहां से प्रोसीड करते हैं सबसे आउटर साइड से Cell Wall. Cell Wall के बाद आप सेल मेम्ब्रेन पढ़ेंगे। आज जो आपको पढ़ना है मेन वो क्या है, Cell Wall. अब आप अच्छे से समझें। नेक्स्ट, देखो, कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति होती क्या है, किस काम आती है, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए क्यों इंपॉर्टेंट है इसको पढ़ना, कहाँ कहाँ प्रेजेंट होती है, वो पूरा कंप्लीट जो ब्यौरा है वो आप अभी पढ़ लेंगे। सुने आप अच्छे से। Cell wall, Cell wall के बारे में जितनी भी डिटेल आपको पढ़नी है, देखो मैं वन बाय वन आपको डिफाइन करता रहता हूं कि कोशिका भित्ति है क्या, काम क्या करती है, प्रेजेंट कहाँ होती है कोशिका भित्ति, आपको कहाँ कहाँ देखने को मिलेगी। कोशिका भित्ति के अंदर भी जो है प्राथमिक भित्ति, द्वितीयक भित्ति, तृतीयक भित्ति आपको देखने को मिलती है। इसके अलावा आपको मध्य पटलिका देखने को मिलती है। आप कहेंगे कोशिका भित्ति, मध्य पटलिका, ये क्या आप बोल रहे हैं? सुने आप सभी कि जब बात करते हैं प्लांट सेल की, एक पादप कोशिका की अगर बात करते हैं तो पादप कोशिका की भित्ति को लेकर के मैं पूरा आपको कंप्लीट डिफाइन करूंगा कि कैसे प्राइमरी सेल की फॉर्मेशन होती है, कैसे सेकेंडरी जो प्राइमरी Cell Wall की फॉर्मेशन होती है, मतलब प्राथमिक कोशिका भित्ति की फॉर्मेशन होगी, द्वितीय कोशिका भित्ति की फॉर्मेशन होगी और मध्य पटलिका की फॉर्मेशन होगी। यही चीज जो है आपने आपको यहाँ पे समझनी है। उसके अलावा कोशिका भित्ति के अंदर और क्या आपको समझना है, सुनिए आप। सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि कोशिका भित्ति के अंदर जो चेंजेस होते हैं, चेंजेस मतलब पूरी कंप्लीट जब आप पादप शारीरिकी पढ़ते हैं तो कोशिका भित्ति के अंदर काफी सारे ऐसे जो है सब्सटेंस पदार्थ आपको देखने को मिलते हैं जिनके चेंजेस की वजह से पादप कोशिका की जो नॉर्मल अभिक्रियाएं जो होती है, नॉर्मल प्रक्रियाएं चल रही होती है, वो पता ही नहीं होता है। उस समय बताते हैं जाकर के, उस समय आप चैप्टर को कनेक्ट नहीं कर पाते हैं। तो main चीज क्या है कि कोशिका भित्ति के साथ साथ वो सारी पॉइंट्स मैं आपको यहीं क्लियर कर दूंगा कि इसके अंदर मिलने वाले जो सूक्ष्म तंतु हैं, माइक्रोफाइब्रिल्स जो सेलुलोज के बने होते हैं, अगर वो अपनी ओरिएंटेशन चेंज करते हैं तो स्टोमेटा जो होता है, रंध्रों का खुलना और रंध्रों का बंद होना उससे रेगुलेट होता है, जो चैप्टर नंबर 11 के अंदर आपको जो है दिया हुआ है, जो आपके ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स आपका चैप्टर नंबर 11, इलेवेंथ NCERT के अंदर है। वहां पे आपको बताया हुआ है कि कैसे जब जो वाष्पोत्सर्जन की जो प्रक्रिया होती है उस समय स्टोमेटा कैसे ओपन होता है, कैसे बंद होता है, वो प्रक्रिया किस पे डिपेंड करती है, वो इसकी कोशिका भित्ति में मिलने वाले सूक्ष्म तंतुओं पे डिपेंड करती है, वो आपको पता होना चाहिए। Xylem and phloem, xylem and phloem आप देखते हैं, जब जाइलम की अगर वो जो आपको वाहिकाएं और वाहिनिकाएं जब देखने को मिलती है तो उनके अंदर लेटरल के अंदर जो वाटर का कंडक्शन होता है, वाटर जब उनके अंदर लेटरल मूव करता है तो उनके अंदर पोर प्रेजेंट होते हैं जिनको गर्त बोला जाता है। साधारण गर्त होते हैं और bordered pit, simple pit and bordered pit, दो तरीके के आपको गर्त देखने को मिलते हैं। तो वो गर्तों के बारे में आप यहीं पढ़ लेंगे कि होता क्या है, ठीक है। उसके अलावा जब पादप कोशिका की बात करें तो पादप कोशिका के अंदर, पादप कोशिका के जस्ट बाहर कैविटीज छोटी छोटी प्रेजेंट होती है जिसमें गोंद जाकर के स्टोर हो गया, एल्केलॉइड कोई जाकर के स्टोर हो गया, कोशिका के अंदर नहीं, कोशिका के बाहर, कोशिका ने तो बाहर उसको जो है क्या कर दिया, बाहर की तरफ सिक्रेट कर दिया है। तो अब कोशिका के बाहर जो कैविटी बनेगी वो कैविटीज को आपको पढ़ना है चैप्टर नंबर 6 के अंदर, जहां पे आपको मोनोकोट स्टेम की कटिंग दिखाई हुई है, जो आपको मोनोकोट स्टेम जो बताया हुआ है, एक बीज पत्री जो तना है उसकी जो वहां पे अनुप्रस्थ काट जो दिखाई हुई उसके अंदर वहां पर भी लिखा हुआ उन्होंने बताया हुआ है कि इसमें एक कैविटी प्रेजेंट होती है, पॉकेट्स जिसको बोला है, तो वो कैविटी आप यहीं पढ़ लेंगे। वो बनती किससे है, वो कोशिका भित्ति से ही बनती है।
कैसे जब कोशिका चक्र एवं कोशिका विभाजन कोशिका विभाजन के समय साइटोकाइनेसिस, पादप कोशिका के अंदर, पादप कोशिका के अंदर जो मध्य पटलिका का निर्माण होता है वो भी आप यहीं पे पढ़ लेंगे मध्य पटलिका इसके साथ साथ, ताकि ये छोटे छोटे पॉइंट जिसे फ्रेगमोप्लास्ट किसको बोलते हैं, सारे पॉइंट्स आपके कोशिका भित्ति में यहीं क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो अपने स्टार्ट करते हैं। और एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आप कहेंगे सर इसके अलावा और क्या रह गया, आपने सब कुछ तो बोल दिया। सुनिए आप, पुष्पीय पादपों की आकारिकी, चैप्टर नंबर फाइव। आप जो आप यहाँ NCERT का आप जाके देखेंगे तो आपका पांच नंबर जो चैप्टर क्या है, पुष्पीय पादपों की आकार की, उसका page number one two three, third number page पे जाकर के आप देखेंगे वहां पर आपको रूट की रूट रूट की जो सबसे एपिकल साइड है उसका एक डायग्राम दिया हुआ है। उस डायग्राम के अंदर आपको समझाया हुआ है कि इसमें विभज्योतकी क्षेत्र प्रेजेंट होता है, इसमें दीर्घीकरण क्षेत्र प्रेजेंट होता है, इसमें जो सबसे अपर साइड के अंदर मैच्योर परिपक्वन क्षेत्र जो है प्रेजेंट होते हैं। अब जो विभज्योतकी क्षेत्र है वहां पे आपको कौन सी कोशिकाएं देखने को मिलेंगी, विभज्योतक कोशिकाएं देखने को मिलती है जिसको मेरिस्टेमेटिक सेल्स बोलते हैं। उन मेरिस्टेमेटिक सेल्स के अंदर ऐसा क्या होता है कि वो इलोंगेट हो जाए, फैलने लग जाए, और फिर ऐसा क्या होता है कि वो मैच्योर हो जाए। तो वो सारा पॉइंट्स जो है वो डिपेंड करता है कोशिका भित्ति पे। आप कहेंगे सर आपने कहाँ रिलेट किया है इसको, आप अच्छे से समझें इस चीज को कि जब तक आपको कोशिका भित्ति के अंदर होने वाले चेंजेस अच्छे से नहीं पता होंगे तब तक आप कनेक्ट कर ही नहीं सकते हैं। वहां पर मिलने वाले विभज्योतकी क्षेत्र से फिर फर्दर वो दीर्घीकरण क्षेत्र, और दीर्घीकरण क्षेत्र से जब वो उसके परिपक्वन क्षेत्र में कोशिकाएं जा रही है तो क्यों जा रही है। आप एक पादप कोशिका को परिपक्व कोशिका बोल रहे हैं, एक पादप कोशिका को विभज्योतकी कोशिका है जो जस्ट अभी बनी है और फैल सकती है। आप बोल रहे हैं किस किस बिहाफ पे उसको आप जो है विभज्योतकी कोशिका और परिपक्व परिपक्व कोशिका बोल रहे हैं। तो वो सारे पॉइंट्स जो आपको कहाँ क्लियर होंगे, इस कोशिका भित्ति में ही क्लियर होंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कहेंगे सर इसके अंदर और भी कुछ है क्या, अभी जितना बताया आप उतना समझें। आप कहेंगे सर हमें कैसे पता चलेगा कि एक कोशिका जो होती है, देखो जब मैं एनिमल सेल की बात करता हूं, एक जंतु कोशिका के, जंतु कोशिका के अंदर सेल जब डिवाइड होती है तो दो कोशिकाओं में बन जाती है। तो जंतु कोशिका के अंदर जब अपने बात करते हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की, ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन की अगर बात करें तो जंतु कोशिका के अंदर एक सेल दूसरी दो कोशिका में विभाजित होगी, तब तब जाकर क्या बताते हो कि इसके अंदर ग्रोथ भी हो रही है और रिप्रोडक्शन भी हो रहा है। बट पादप कोशिका के अंदर ग्रोथ को कैसे बताएंगे? पादप कोशिका के अंदर डिवीजन से तो बताते हैं, पादप कोशिका के अंदर कोशिका फैलती है सेल एक्सपेंशन से। सुबह आपने देखा तरबूज इतना ज्यादा, शाम को देखा इतना बड़ा होगा, क्यों भाई? उसके अंदर सेल एक्सपेंशन हुआ है, उसने वाटर को रिटेन किया, सेल एक्सपेंशन हुआ, इस वजह से उसका साइज इंक्रीज हुआ। तो आप ग्रोथ को बताते हो। तो सेम चीज आपको यहाँ पे कि वो ग्रोथ होगी क्यों, जब तक उसकी कोशिका भित्ति के अंदर चेंजेस नहीं आएंगे। अगर उसके अंदर रिजिड कोशिका भित्ति प्रेजेंट हुई तो क्या कोशिका फैलेगी? फैल ही नहीं सकती, फैल ही नहीं सकती। अगर कोशिका उसके अंदर परिपक्व कोशिका हुई तो क्या वो फैल सकती है? नहीं फैल सकती। तो ये सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको कहां मिलेगा? कोशिका भित्ति के अंदर। NCERT ने तो इतना सा पैराग्राफ लिख करके छोड़ दिया है, जो आपको पढ़ना है वो इतना पढ़ना है जो पूरी NCERT इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ सब कुछ कवर कर लेगा।
NCERT से बाहर एक लाइन नहीं मैं आपको बताने वाला हूं, बट सब कुछ जो कोशिका भित्ति के रिगार्डिंग आपको पता होना चाहिए, जो हर एक चैप्टर का बेसिक है, वो आप सब कुछ यहीं पढ़ लेंगे, ठीक है। उसके अलावा भी अभी भी खत्म नहीं होता है, आप कहेंगे सर इसके अलावा भी है क्या कुछ? हाँ, जब आप बात करते हैं फ्रूट्स, जब देखते हैं एप्पल आज रखा है कुछ नहीं हुआ, उसको चार दिन रखते हो वो क्या खराब होना स्टार्ट हो जाता है, बोलते हैं कि ये तो खराब होना स्टार्ट हो गया, आपको जो है सड़ना स्टार्ट हो गया, जनरल ये लैंग्वेज के अंदर बोला जाता है। तो वो है क्या, उसके अंदर क्या चेंजेस आ रहे हैं, उसके अंदर जो उसकी मध्य पटलिका है, जो उसकी मध्य, देखो जितने भी फ्रूट्स होते हैं उसकी वो हार्ड हैं, वो सॉफ्ट हैं, वो किस पे डिपेंड कर रहे हैं। अगर मध्य पटलिका उसकी घुल रही है, मध्य पटलिका अगर घुल रही है, मध्य पटलिका मतलब जो उनकी आ, Cell Wall के मिड में जो दो कोशिकाओं के बीच में प्रेजेंट होती है वो घुल रही है, तो फ्रूट क्या होते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं। और अगर वो घुल रही है तो मतलब उनके अंदर बाहर से कुछ ना कुछ माइक्रो वगैरह इंटेक कर सकते हैं अब, और वो फिर ज्यादा टाइम तक अगर सॉफ्ट हो गए हैं और ज्यादा टाइम तक अगर आपने रखे रखे तो वो सड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि अब माइक्रोब का अटैक वहां पे होना स्टार्ट हो जाएगा। नॉर्मल कंडीशन के अंदर Cell Wall क्या करती है, इन्फेक्शन से बचाती है। नॉर्मल कंडीशन के अंदर NCERT की लाइन बोल रहा हूं मैं, ये यांत्रिक संक्रमण से, यांत्रिक संक्रमण और मतलब यांत्रिक जो उसकी डैमेज है उससे और बाह्य किसी माइक्रोब के संक्रमण से बचाती है, ठीक है। यहीं पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। तो ये सारे पॉइंट्स जो हैं रिगार्डिंग टू Cell Wall आपको इसमें पढ़ने हैं। अब मैं सबसे पहले आपको बेसिक्स इसके बता देता हूं, Cell Wall की स्ट्रक्चर बता देता हूं, फिर वन बाय वन जो अपने पूरा आगे प्रोसीड करेंगे। अच्छे से आप देखें। सबसे पहले कोशिका भित्ति की खोज किसने की थी? कहानियां वही जो मैं हमेशा बोलता हूं कि ये आपको नहीं पढ़नी है, सिर्फ सुन लें आप, कभी नहीं पूछा जाता। रॉबर्ट हुक, किसने खोज की थी? रॉबर्ट हुक, ये लीजिए, अब समझ आ जाएगा, ठीक है, रॉबर्ट हुक। अब समझे आप कोशिका भित्ति के निर्माण को और फ्रेगमोप्लास्ट को दोनों को मैं एक साथ डिफाइन कर रहा हूं, अच्छे से समझ लें। ये पॉइंट अगर आपको समझ आता है तो आपकी कॉन्सेप्ट की कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे रिगार्डिंग टू कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन। पादप कोशिका कैसे विभाजित होती है वो आप साथ के साथ सीख लेंगे। सुनिए, स्टार्टिंग के अंदर एक सेल, स्टार्टिंग के अंदर एक सेल जो है मैं बना रहा हूं, आप देखें ये मैंने एक सेल बनाई है। आप कहेंगे सर सेल का न्यूक्लियस कहाँ है? येलो सेल का न्यूक्लियस, ये क्या है? सेल का न्यूक्लियस। सेल की बाउंड्री कहाँ है?
येलो सेल के अंदर मिलने वाली कोशिका झिल्ली। एक पादप कोशिका, पादप कोशिका के अंदर मैंने कोशिका झिल्ली बनाई है। क्या बनाई है? कोशिका झिल्ली। एक पादप कोशिका, अभी मैं इसकी नंबरिंग नहीं कर रहा हूँ, सॉरी लेबलिंग नहीं कर रहा हूँ। लेबलिंग इस वजह से नहीं कर रहा हूँ कि काफी सारे चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, कैसे कैसे इसके अंदर जो है Cell Wall की फॉर्मेशन होती है, कोशिका भित्ति का निर्माण कैसे होता है, प्राथमिक कोशिका भित्ति क्या है, द्वितीय कोशिका भित्ति क्या है, वो सब समझ आ जाएगा आपको। सुने आप, ये कोशिका थी, इस कोशिका के अंदर जब पादप कोशिका विभाजित होती है तो इसके अंदर दो आपको प्रोसेस देखने को मिलती है। एक होता है केंद्रक विभाजन और एक होता है उसका कोशिका द्रव्य विभाजन। एक होता है कैरियोकाइनेसिस, एक होता है साइटोकाइनेसिस। तो पहले केंद्रक विभाजन होगा, केंद्रक विभाजन के बाद इसके अंदर क्या होगा, कोशिका द्रव्य विभाजन। तो सुने, ये कोशिका, इस कोशिका के अंदर सबसे पहले क्या, क्या हुआ, केंद्रक विभाजन। केंद्रक विभाजन से यहाँ पर कितनी कोश-, कितने न्यूक्लियस बन गए, दो न्यूक्लियस बन गए। और आपको भी पता है कि पादप कोशिका उच्च पादपों के अंदर स्पिंडल फाइबर तर्कु तंतुओं का निर्माण नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि उच्च पादपों के अंदर तारकाय होता ही नहीं है। तारकाय का काम क्या है? तर्कु तंतुओं का निर्माण करना। ये मैं आपको ऑलरेडी डिफाइन कर चुका हूं कि उच्च पादपों के अंदर तारकाय होता है, निम्न पादपों, उच्च पादपों में तारकाय एब्सेंट होता है, निम्न पादपों में प्रेजेंट होता है। उच्च पादपों में तारकाय नहीं है तो यहाँ पे स्पिंडल फाइबर नहीं बनेगा, सिर्फ अंदर के जो साइटोप्लाज्म के जो तंतु होते हैं वही इनको दूसरी तरफ लेके जाएंगे और कोशिका के अंदर कोशिका के केंद्र का विभाजन होगा। ये केंद्रक विभाजित होकर के दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया। अब क्या होगा इसके अंदर? अब होगा यहाँ पे कोशिका द्रव्य विभाजन। क्या होगा? कोशिका द्रव्य। अब कोशिका द्रव्य विभाजन होता कैसे है, सुनिए आप कि कोशिका द्रव्य विभाजन में सबसे पहले यहाँ पे छोटी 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 सूक्ष्म पुट्टिकाएं माइक्रोवेसिकल्स जो होती हैं वो आकर के अरेंज हो जाती हैं। क्या होती हैं ये? माइक्रोवेसिकल्स। क्या बोलते हैं इनको? माइक्रो वेसिकल। ये पुट्टिकाएं छोटी छोटी जो हैं आकर के यहाँ पे अरेंज। आप कहेंगे सर ये माइक्रोवेसिकल्स हैं क्या? ये माइक्रोवेसिकल गोल्जी बॉडी के जो है फ्रेगमेंट ये टूटे हुए। गोल्जी बॉडी क्या करता है? गोल्जी का ये छोटी छोटी पुट्टिकाओं का निर्माण कर सकता है, वो पुट्टिकाएं आकर के यहाँ पे अरेंज हो गई। अब ये अरेंजमेंट इनकी अंदर से बाहर की तरफ होती है। क्या होती है? अंदर से बाहर की तरफ। ये मैं मध्य पटलिका के निर्माण को बता रहा हूं आपको ताकि एक, एक कोशिका दो कोशिकाओं में विभाजित हो जाए। समझ आ रही है बात? फिर उसके बाद प्राथमिक भित्ति, द्वितीयक भित्ति, पूरी कोशिका, कोशिका भित्ति का निर्माण होगा। तो आप समझ लें अभी कि जब यहां पर ये माइक्रोवेसिकल्स आकर के अरेंज हो जाती हैं सबसे पहले, तो इनकी अरेंजमेंट के लिए क्या, इन, क्या वर्ड यूज किया जाता है? फ्रेगमोप्लास्ट। क्या बोला जाता है इनको? क्या वर्ड यूज किया जाता है? फ्रेगमोप्लास्ट। हिंदी इंग्लिश में यही बोलते हैं इसको, फ्रेगमोप्लास्ट। अभी मैं हटा दूंगा ये जो लिखा हुआ है फ्रेगमोप्लास्ट वगैरह, क्योंकि जब मध्य पटलिका बन जाएगी तो मध्य पटलिका ही शो, शो करेंगे अपने। ये फ्रेगमोप्लास्ट होता क्या है, इसके अलावा यहाँ पे endoplasmic reticulum, endoplasmic reticulum, microtubules के छोटे छोटे तंतु आकर के क्या होना स्टार्ट हो जाते हैं, अरेंज होना स्टार्ट हो जाते हैं। सबसे पहले जो माइक्रोवेसिकल्स आकर के यहाँ अरेंज हुई थी, जो सूक्ष्म सूक्ष्म पुट्टिकाएं आकर अरेंज हुई थी, उसने उन्होंने क्या बनाया था, फ्रेगमोप्लास्ट को बनाया था। एक लेयर जो बन गई थी उसको क्या बोलते हैं, फ्रेगमोप्लास्ट। अब यहाँ पर ये तंतु जो आ रहे हैं ये किसके हैं, ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका के छोटे टूटे हुए तंतु हैं या सूक्ष्म नलिकाएं, नलिकाएं जो होती हैं उनके तंतु वो आकर के यहाँ पे इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे वो इकट्ठा होना स्टार्ट होंगे तो ये वेसिकल्स, इन वेसिकल से बाहर की तरफ मटेरियल निकलना स्टार्ट होगा और इन वेसिकल से बाहर की तरफ क्या रिलीज होगा, इन वेसिकल से रिलीज होगा calcium and magnesium pectate, calcium and magnesium pectate, calcium and magnesium pectate. अब कैल्शियम एंड मैग्नीशियम बाहर की तरफ जो है रिलीज होना स्टार्ट हुआ है, तो आप देखें <clears throat> calcium and magnesium बाहर की तरफ रिलीज होना स्टार्ट हुआ है, तो यहां पर मध्य पटलिका का निर्माण स्टार्ट। कैल्शियम एंड मैग्नीशियम आ गया, एक रिजिड लेयर बन जाएगी। क्या बन जाएगी, एक, एक रिजिड लेयर बन जाएगी ये पूरी प्रॉपर। और इसको अब मैं क्या बोलूंगा, किसका निर्माण हो चुका है, मध्य पटलिका। क्या बोलूंगा मैं इसको, मध्य पटलिका, which is also known as in English क्या बोलते हैं इसको, मिडल लैमिला। और मिडल लैमिला किसकी बनी होती है, आप भी बोलते हैं कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पेक्टेट। ये समझ आता है, एक रफ आइडिया दिया आपको, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पेक्टेट। यहां तक I think आपको समझ आया होगा। बेसिक्स बताएं, सिंपल जो चल रहा है वो आपको डिफाइन किया है, अच्छे से समझें अब आगे। और क्या आपको इसके अंदर पढ़ना है, होता क्या है, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पेक्टेट मैंने यहाँ पे आपको बता दिया। अब ये मध्य पटलिका बन गई है। अब मध्य पटलिका का जो बनी है यहाँ पर वो मैं डिफाइन कर रहा हूँ, आप देख लें। इसको मैं फिर से साफ कर रहा हूँ अब, क्योंकि मुझे यहाँ पर आपको प्राथमिक भित्ति, द्वितीयक भित्ति भी बतानी है। देखें इधर, आप कहेंगे सर इतना सब कुछ पढ़ाया और फिर फर्दर इसको साफ कर रहे हो। यस, जरूरी है, समझें आप। I think ये आपको समझ आया होगा बैक में जो आपको बताया है। अब जो मैं आपको बताने वाला हूं, अभी आपको पता चल गया कि मध्य पटलिका का निर्माण हो चुका है। अब आप सुने, मध्य पटलिका का अगर निर्माण हो चुका है तो ये इसकी कोशिका झिल्ली, ये इसकी कोशिका झिल्ली, ये दोनों अलग हो जाएंगी, कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली। और मिड में आपको क्या देखने को मिला है, मध्य पटलिका। मिड में आपको क्या देखने को मिला है, थोड़ा और इसकी विड्थ को इंक्रीज कर देते हैं। देखिए मिड में क्या देखने को मिल रही है आपको? मध्य पटलिका। आप कहेंगे सर ये मध्य पटलिका ऐसी होती है, ये मध्य पटलिका इधर बन रही है तो मध्य पटलिका आपको चारों तरफ देखने को मिलेगी इसके। आप कहेंगे सर चारों तरफ कहाँ से आ गई, अभी तो आप एक जगह बता रहे थे, अभी आप इसके चारों तरफ इसको बना रहे हो। दो मिनट आप वेट कीजिए, आपको पता चल जाएगा कि ये मध्य पटलिका मैंने इसके चारों तरफ क्यों बनाई है। क्योंकि आप जो एक कोशिका सोच के चल रहे थे, एक पादप कोशिका, वो वास्तव में एक पादप कोशिका नहीं है। एक कोशिका ये रही, एक कोशिका ये रही, एक कोशिका ये रही और एक कोशिका ये रही। अब सोचें, इस कोशिका की कोशिका झिल्ली मध्य पटलिका दूसरी कोशिका, इस कोशिका की कोशिका झिल्ली मध्य पटलिका दूसरी कोशिका, इस कोशिका की कोशिका झिल्ली मध्य पटलिका दूसरी कोशिका। अब यहाँ पे जो एक कोशिका थी वो डिवाइड होकर के दो बना ली, तो उनके बीच में भी क्या बन गई? मध्य पटलिका। पता चल रहा है मैंने कितनी कोशिकाओं को एक साथ लेकर के डिफाइन किया है। अगर आप ढंग से देखें ओरिजिनलिटी के अंदर तो हर एक एक कोशिका को डिफाइन कर रहे हैं, उसके चारों तरफ की बाउंड्री आपको समझ आई। अब मैं इसको रिमार्क कर सकता हूं कि ये किसको बताता है, ये बताता है इसके मध्य पटलिका को। किसको बताता है? इसके मध्य पटलिका को। अब सुनिए, मध्य पटलिका कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पेक्टेट की बनी हुई है, इतना आपको समझ आया होगा। ये आप अच्छे से देख लें। जब कोशिका चक्र एवं, एवं जब कोशिकाओं का विभाजन होता है, पादप कोशिका के अंदर कोशिकाओं का विभाजन होता है, तो सबसे पहले फ्रेगमोप्लास्ट की फॉर्मेशन होती है, फिर फर्दर जो माइक्रोवेसिकल्स आकर के यहाँ पे अरेंज हो जाती है, उससे किसकी किसका निर्माण होता है, एक फ्रेगमोप्लास्ट का। फिर फर्दर वहाँ पे छोटे छोटे तंतु आकर के इकट्ठे हो जाते हैं, सूक्ष्म तंतु होते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के फ्रेगमेंट्स होते हैं, वो आकर के इकट्ठे हो जाएंगे। फिर उन वेसिकल्स पे जब प्रेशर लगेगा तो उन वेसिकल से क्या बाहर की तरफ निकलेगा, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पेक्टेट, जिससे मध्य पटलिका का निर्माण हो गया। ठीक है, अब आप अच्छे से समझें और क्या आपको इसके अंदर देखना है। अब कोशिका झिल, कोशिका खुद एक पादप कोशिका जो होती है, एक पादप कोशिका खुद किसका निर्माण करती है, उसकी कोशिका भित्ति का। एक पादप कोशिका खुद उसकी कोशिका भित्ति का निर्माण करती है। आप कहेंगे सर पादप कोशिका कोशिका भित्ति का निर्माण करती है, हाँ, चाहे कोई भी सेल हो उसके अंदर जो कोशिका भित्ति होती है वो कोशिका खुद ही बनाती है। अब कोशिका भित्ति यहां पर आपको तीन तरीके की, एक होती है प्राइमरी, एक होती है सेकेंडरी, एक होती है टर्शरी। एक होती है प्राइमरी, एक होती है सेकेंडरी, एक टर्शरी। प्राइमरी का मीनिंग क्या है, प्राथमिक कोशिका भित्ति, प्राथमिक Cell Wall. एक सेकेंडरी, सेकेंडरी का मीनिंग द्वितीयक और टर्शरी का मतलब तृतीयक। समझ आ जाएगा आपको ऐसे ही कि ये क्या होता है, primary cell wall, secondary cell wall and tertiary. Tertiary cell wall जो होती है वो सिर्फ और सिर्फ आपको जिम्नोस्पर्म्स प्लांट के अंदर देखने को मिलती है, इस वजह से मैं ये जो है इसको डिफाइन नहीं करूंगा। किसमें देखने को मिलती है, जिम्नोस्पर्म्स के अंदर। नॉर्मल कंडीशन के अंदर आपको कौन सी दो देखने को मिलेगी, प्राइमरी एंड सेकेंडरी, जो हर एक पादप के अंदर आपको देखने को मिलेगी। अब देखिए आप, ये जो बनी होती है प्राइमरी, ये किस किस की बनी होती है, यहां पे आपको सेलुलोज क्या देखने को मिलेगा, सेलुलोज, फर्दर हेमीसेलुलोज, हेमीसेलुलोज, फिर फर्दर पेक्टिन, सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन, ये जो है आपको यहाँ के कॉन्स्टिट्यूएंट के अंदर देखने को, पेक्टिन कुछ जो होती है यहाँ पे, इसके अलावा प्रोटीन्स भी आपको देखने को मिलती है। सेकेंडरी जो होती है उसके अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, हेमीसेलुलोज, हेमीसेलुलोज और पेक्टिन, हेमीसेलुलोज और पेक्टिन। मेजर कंपोनेंट बता दिए, ऐसा नहीं है कि इनके अलावा और कुछ नहीं होगा, इनके अलावा बहुत कुछ है, इनके अलावा भी बहुत कुछ है, बट मैंने आपको मेजर कंपोनेंट बता दिया कि सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन आपको प्राइमरी के अंदर देखने को मिल रहा है और सेकेंडरी के अंदर आपको hemicellulose and pectin major components देखने को मिलते हैं। I think यहां तक आपको क्लियर हुआ होगा। अगर यहां तक क्लियर है तो अपने आगे बढ़ते हैं। आप कहेंगे सर हमें याद करने का, याद करने हैं, स्टिल नॉर्मल आपसे कोई पूछे कोशिका भित्ति में क्या मिलता है तो आप ये सब कुछ याद करें, पर आपकी NCERT ने बताया है कि शैवालों की जो कोशिका भित्ति होती है, इसी चैप्टर के अंदर अलग से एक लाइन लिखी हुई है, आप देख लेना। शैवालों की कोशिका भित्ति के अंदर सेलुलोज, गैलेक्टेंस, मैनेंस और कुछ, कुछ जो है आपको कैल्शियम कार्बोनेट, कुछ मिनरल्स लाइक कैल्शियम कार्बोनेट वहां पे आपको देखने को मिलता है। ये स्पेसिफिक है। गैलेक्टेंस एंड मैनेंस क्या है? गैलेक्टेंस गैलेक्टोज से बना होता है, मैनेंस मैनोज से बना होता है, शुगर ही है। क्या है? शुगर ही है। तो आपको पता होना चाहिए सेलुलोज हो गया, हेमीसेलुलोज हो गया, पेक्टिन हो गया। यहां पर कुछ पॉलीसेकेराइड और भी होते हैं, कुछ पॉलीसेकेराइड और भी आपको देखने को मिल जाएंगे। मैं ज्यादा इसको डिफाइन नहीं कर रहा हूं, सिर्फ आपको बताया। और एल्गल Cell Wall जो होती है, मतलब शैवालों के अंदर जो कोशिका भित्ति होती है, वहां पे आपको गैलेक्टेंस, मैनन, सेलुलोज एंड कुछ मिनरल्स लाइक कैल्शियम कार्बोनेट आपको देखने को मिलेगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा जा चुका है, वहां पे आपसे पूछा था शैवाल की कोशिका भित्ति में क्या मिलता है। शैवाल की कोशिका, आप पता है कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति आती सबसे पहला ऑप्शन था सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन, सीधा लगाया, आंसर गलत। क्यों? क्योंकि उसने पूछा था शैवालों की कोशिका भित्ति में क्या मिलता है, नॉर्मल नहीं पूछा था। समझ आ रही है बात? तो ध्यान रखना, वहां पे गड़बड़ मत करना, वो मैं लिखवा दूंगा आपको अभी। बट आगे आप समझें कि जब बात करते हैं इस पूरी कंप्लीट, अभी मैंने मध्य पटलिका बताया, अब कोशिका की जो कोशिका झिल्ली है वो क्या सिक्रेट करेगी, इसकी कोशिका भित्ति को बनाएगी। कोशिका, अब मैं सबसे पहले बता रहा हूं कि प्राथमिक कोशिका भित्ति का निर्माण कैसे होता है। ये कोशिका है, इस कोशिका ने बाहर की तरफ क्या स्टार्ट किया, cellulose, hemicellulose, pectin and polysaccharide को सिक्रीट करना स्टार्ट किया। और सिक्रीशन का काम किसका होता है, स्रवण का काम होता है गोल्जी बॉडी का। तो उसने सिक्रीट करना स्टार्ट किया, तो ये लेयर आपको कहां देखने को मिलेगी, इसकी मध्य पटलिका के बिल्कुल साथ में, मध्य पटलिका के बिल्कुल साथ में होगी कि नहीं? हाँ जी, ये आपको मध्य पटलिका के बिल्कुल साथ में इस कोशिका ने इसकी प्राथमिक कोशिका भित्ति का निर्माण किया है, देखने को मिल रही है मध्य पटलिका के साथ में। अब इन दोनों कोशिकाओं ने जब कोशिका भित्ति की प्रा-, प्राथमिक कोशिका भित्ति का निर्माण किया, तो क्या ये सेल, ये सेल, ये सेल, ये सेल वैसे ही बैठी रहेगी? नहीं, ये भी तो क्या करेंगी, करेगी कि नहीं? हाँ जी, यहाँ तक कोई डाउट आप लोगों को? <clears throat> सुने, जब इसने प्राथमिक कोशिका भित्ति का निर्माण किया तो ये वाली कोशिका करेगी कि नहीं? ये वाली कोशिका भी, भी करेगी, बताइए आप। ये भी प्राथमिक जो है आपकी भित्ति का निर्माण करेगी। ये कोशिका जो है ये भी क्या करेगी? मध्य पटलिका के साथ साथ अपनी प्राथमिक भित्ति का निर्माण करेगी। ये क्या है? प्राथमिक भित्ति। और ये भी क्या करेगी? अपनी प्राथमिक भित्ति का निर्माण करेगी। ये किसको डिनोट कर रहा है? दिख रही है ये सारी कोशिकाओं ने क्या बनाया है यहाँ पे? अपनी प्राथमिक कोशिका भित्ति। इसको मैं लिख देता हूं यहां पर साइड में, वन डिग्री Cell Wall, प्राथमिक कोशिका भित्ति। और प्राथमिक कोशिका भित्ति जो होती है उसके अंदर क्या क्या देखने को मिलता है आपको? सेलुलोज सेकंड नंबर पे, हेमीसेलुलोज थर्ड नंबर पे, थर्ड नंबर पे पेक्टिन, और फोर्थ नंबर पे कुछ पॉलीसेकेराइड्स, सम पॉलीसेकेराइड। ये हिंदी इंग्लिश में सेम ही होते हैं, इसी वजह से मैंने इनको ऐसे लिखा है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। अब सुनिए आप, प्राथमिक कोशिका भित्ति सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्राथमिक कोशिका भित्ति कैसी होती है? प्रत्यास्थ, इलास्टिक। कैसी होती है? इलास्टिक। अब ये इलास्टिक है, इसी वजह से तो कोशिका अच्छे से क्या कर सकती है? फैल सकती है। तभी तो आप सोचें, ये पूरा बताने के पीछे रीजन क्या है मेरा, पूरा कंप्लीट आपको बताने के पीछे रीजन ये है, आप अच्छे से एनालाइज करें। एक रफ आइडिया दे रहा हूं मैं साइड में आपको, यहां पर देख लें आप, यहां पर एक रफ आइडिया जो आपको मैं दे रहा हूं कि जब कोशिका के अंदर, या फिर नेक्स्ट चीज जो आप इसको अच्छे से एनालाइज कर लें, देख लें, एक रफ आइडिया मैं आपको क्विक दे रहा हूं कि जब रूट कैप की बात की जाती है तो यहां पर मिलने वाली जो कोशिकाएं होती हैं, यहां मिलने वाली जो कोशिकाएं आपको देखने को जो मिलती हैं, साथ के साथ इसको मैं जो कवर कर रहा हूं आपका ये टॉपिक अच्छे से देख लें। यहां पे क्या आपको देखने को मूल गोप, क्या होता है ये? रूट कैप, क्या बोलते हैं इसको? रूट कैप, मूल गोप, रूट कैप, ठीक है। अब ये जो कोशिकाएं हैं जो एक दूसरे से सटी हुई यहाँ पे आपको देखने को मिल रही हैं, ये कोशिकाएं किसको बताती हैं? ये विभज्योतकी कोशिकाओं को बताती है। किसको बताती है? विभज्योतकी कोशिकाओं को। और इस क्षेत्र को क्या बोलते हैं? विभज्योतकी क्षेत्र। क्या बोला जाता है? विभज्योतकी क्षेत्र या फिर मेरिस्टेमेटिक क्षेत्र, या फिर मेरिस्टेमेटिक रीजन। अब मेरिस्टेमेटिक रीजन के अंदर मिलने वाली कोशिकाओं में आपको ओनली प्राइमरी Cell Wall देखने को मिलेगी। अगर इनके अंदर द्वितीयक Cell Wall बन गई तो कोशिका कैसी हो जाएगी? मैच्योर। कैसी हो जाएगी? मैच्योर। इनके अंदर सिर्फ आपको क्या देखने को मिलेगा? Primary Cell Wall. अब ये कोशिकाएं क्या होती हैं? फैल सकती हैं, दिख रही हैं ये कोशिकाएं क्या कर सकती हैं? जैसे जैसे आगे की तरफ बढ़ेगा ये कोशिकाएं पीछे रहती जाएंगी और कोशिकाएं कैसी होंगी? इलोंगेट। कैसी हो जाएंगी? इलोंगेट, दीर्घीकृत आपको देखने को मिलेगी। तो ये इसका कौन सा रीजन हो जाता है? दीर्घीकृत। कौन सा रीजन हो जाएगा ये इसका?
दीर्घीकृत। कौन सा रीजन है ये? दीर्घीकृत क्षेत्र। आप कहेंगे सर आपने ये क्या है इसका दीर्घीकृत या फिर दीर्घीकरण क्षेत्र इसको बोल देते हैं, या फिर इलोंगेशन जोन या इलोंगेशन रीजन, इलोंगेशन रीजन, ये आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अब सुने मेरा कंसर्न क्या है। मेरा कंसर्न है कि जब आप यहाँ पे प्राइमरी Cell Wall की बात करते हो तो वो इलास्टिक है, इलास्टिक है तो वो इजीली क्या कर सकती है, फैल करके दीर्घीकरण क्षेत्र की कोशिकाओं का निर्माण किया। अब इसके बाद जो अपर साइड के अंदर यहाँ पे आपको कोशिकाएँ देखने को मिल रही हैं, यहाँ जो आपको कोशिकाएँ देखने को मिलेंगी वो कैसी होंगी, मैच्योर सेल्स। कैसी होंगी, मैच्योर। एक रफ बना रहा हूं मैं, ऐसी होती नहीं है, इसके अंदर नंबर ऑफ, अ, जो है अब डिफ्रेंशिएशन स्टार्ट हो जाता है। इससे पहले कोशिका, हर एक कोशिका क्या थी, विभज्योतकी कोशिका। ऊपर जाने के बाद अब विभज्योतकी नहीं रहेगी, ऊपर जाने के बाद वो दृढ़ोत्तक कोशिका का निर्माण कर रही है, स्थूल कोणोत्तक का कर रही है, या किसका कर रही है, मृदुत्तक जो कोशिकाओं का निर्माण, वो अलग अलग हो जाएगा, फिर डिपेंड करता है। और यहां से क्या निकलना स्टार्ट हो जाएंगे, रूट हेयर्स। क्या क्या निकलना स्टार्ट हो जाएंगे, रूट हेयर्स, छोटे छोटे थिन जो है रूट हेयर्स। इस जोन को क्या बोलते हैं, इस जोन को बोला जाता है इसका मैच्योरेशन जोन। क्या बोला जाता है, मैच्योरेशन जोन और परिपक्वन क्षेत्र, मैच्योरेशन जोन और परिपक्वन क्षेत्र या मैच्योरेशन रीजन। ये समझ आया। अब यहां की कोशिकाओं के अंदर आपको क्या देखने को मिल रही है, primary as well as secondary cell wall, दोनों तरीके की जो है कोशिका भित्ति आपको देखने को मिलेगी। यहां की कोशिकाएं अब इनके अंदर विभाजन की क्षमता नहीं है, ये रिजिड हो चुकी हैं, अब इनके पास विभाजन की क्षमता नहीं है, रिजिड हो चुकी है। तो ये, ये आपको साथ में कॉन्सेप्ट समझ आना चाहिए कि क्यों ये रीजन ऐसे ऐसे बटे हुए हैं। समझ आ रही बात, किससे समझ आया ये, ये इसकी Cell Wall से। तो प्राइमरी आपको समझ आई। अब मैं बात कर रहा हूं सेकेंडरी की। सेकेंडरी जो Cell Wall होती है वो भी कौन से, वो कौन सिक्रेट करता है, सेकेंडरी जो Cell Wall होती है वो इटसेल्फ, देखिए आप, सेकेंडरी जो Cell Wall होगी उसका निर्माण अब कोशिका की जो प्लाज्मा झिल्ली है, कोशिका झिल्ली है, वो सेकेंडरी Cell Wall को सिक्रीट करेगी। सेकेंडरी Cell Wall आपको दिख रहा है, अब कहां प्रेजेंट होगी, जस्ट अब कोशिका सिक्रीट करेगी तो कोशिका झिल्ली और प्राथमिक भित्ति के बीच में नहीं होगी द्वितीयक भित्ति। सोचें आप, अब कोशिका इसको सिक्रीट कर रही है तो कहां प्रेजेंट होगी, प्राथमिक कोशिका भित्ति और कोशिका झिल्ली के बीच में आपको द्वितीय कोशिका भित्ति देखने को मिलेगी। और सबसे ज्यादा स्टूडेंट यही कंफ्यूज होते हैं कि प्राथमिक भित्ति होती कहां है, द्वितीयक भित्ति होती कहां है। आप सोचें प्राथमिक भित्ति जो है पहले बनी तो वो कहां मिलेगी आपको, वो मध्य पट्टिका की तरफ मिलेगी। द्वितीयक भित्ति अब बनाई है तो वो आपको प्राथमिक भित्ति और इसकी कोशिका झिल्ली के बीच में मिलेगी। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अब इसने जब कोशिका द्वितीय कोशिका भित्ति सिक्रेट की तो क्या ये कोशिका नहीं करेगी, कोशिका झिल्ली के जस्ट साथ में आपको क्या मिलेगी, द्वितीय कोशिका भित्ति। कोशिका झिल्ली के जस्ट साथ में आपको क्या मिलेगी, द्वितीय कोशिका भित्ति। इस कोशिका की द्वितीय कोशिका भित्ति कोशिका झिल्ली के जस्ट साथ में क्या मिलेगी आपको, द्वितीय कोशिका भित्ति। ऊपर वाली कोशिका की जो कोशिका द्वितीय कोशिका भित्ति होगी वो कहां मिलेगी आपको, यहां पर। तो आपको समझ आया जो मैंने ये बनाया है अच्छे से।
पूरा जो पोस्टमार्टम की आपको अच्छे समझ आ जाना चाहिए कि कैसे इसके जो है द्वितीयक, अब ये ग्रीन कलर से जो मैंने यहाँ पे बनाया ये क्या है इसका सेकेंडरी Cell Wall, क्या है, और इसको क्या बोलते हैं, <clears throat> सेकेंडरी Cell Wall के अंदर क्या क्या देखने को मिलेगा आपको, हेमीसेलुलोज, क्या देखने को मिलेगा, हेमीसेलुलोज और, और पेक्टिन, मेजर कंपोनेंट। उसके अलावा होते हैं, ऐसा नहीं बोल रहा कि और कंपोनेंट, मेजर कंपोनेंट ज्यादा अमाउंट के अंदर आपको ये दोनों चीजें देखने को मिलती है। तो I think इतना ही आपको समझ आया होगा। अब जो मैं पॉइंट बोलने वाला हूं आप अच्छे से समझें कि प्राथमिक भित्ति द्वितीयक भित्ति आपको समझ आई। प्राथमिक वॉल कैसी होती है, सॉफ्ट होती है, सॉफ्ट इन द सेंस मतलब थिन होती है, इलास्टिक होती है, इसी वजह से वो फैलते हैं। आपको मैं बता देता हूं, ये आपको NCERT के अंदर चार जगह लिखा हुआ मिलेगा। आप कहेंगे सर चार जगह ऐसे कैसे? एक तो चैप्टर नंबर फाइव पुष्पीय पादपों की आकार की, page number one two three first paragraph जाकर के देख लेना, मिल जाएगा, दीर्घीकरण क्षेत्र मैच्योरेशन, उससे आपको क्लियर हुआ होगा। चैप्टर नंबर फिफ्टीन पादपों में वृद्धि और परिवर्धन, डेवलपमेंट वाला, पीजीआर वाला जो है, प्लांट ग्रोथ हार्मोन जिसमें दिए हुए हैं, उसमें page number one two three last paragraph, third number page last paragraph पे नीचे से सेकंड थर्ड नंबर लाइन पे जाकर देखना, वहां पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि विभज्योतकी क्षेत्र कैसे उसके बाद इलोंगेशन जोन में जाती है और कैसे उसके बाद थर्ड नंबर जो है परिपक्वन क्षेत्र के अंदर जाती है। तो वहां पे स्पेशली मेंशन किया हुआ है कि जो प्राथमिक भित्ति होती है वो कैसी होती है, थिन होती है, इलास्टिक होती है, उसमें जीव द्रव्य तंतु वाले जो कनेक्शन जो होते हैं प्लाज्मोडेस्मेटा वो प्रेजेंट होते हैं। तो सारे पॉइंट्स आपको एक सिंगल यहां पर कोशिका भित्ति के अच्छे से क्लियर हो जाने चाहिए, थ्रू आउट ऑफ पूरी NCERT में लिखे हुए हैं। यही है कि जब तक आप कनेक्ट नहीं करेंगे तब तक आपको नहीं समझ आएगा कि कोशिका, मैं पढ़ा दूं इसको छोटा सा, जो तीन लाइनें आपकी NCERT ने इस चैप्टर में डिफाइन किया है उससे कोई फायदा होने वाला नहीं है। समझ आ रही बात? Chapter number five, chapter number eleven, chapter number fifteen, जहां जहां कोशिका भित्ति का जो जो पॉइंट दिया हुआ सारे पॉइंट आप यहीं पे क्रिस्टल क्लियर कर लें अपने, ठीक है। सिक्स में भी जो गर्त वगैरह दिए हुए हैं, साइजोजेनस लाइसोजेनस कैविटी दी हुई है, वो सारे आपको पता हो जाने चाहिए। कोशिका जो आपकी <coughs> सॉरी लीफ पे जो क्यूटिन का आवरण होता है, वो जो आपकी एंडोडर्मिस अंतःचर्म जो होती है उसके अंदर सुबेरिन का जमाव होता है जिसको कैस्पेरिन पट्टिकाएं बोलते हैं, वो होता कहाँ है? वो होता कोशिका भित्ति में ही है। तो वो सारी चीजें अभी बाकी हैं अभी आपकी, तो पढ़ें आप। ये मत सोचना सर बाहर जो जा रहा है ये कोशिका भित्ति जो है इतना है ही नहीं इस चैप्टर के अंदर, जितना आपको करवाया जा रहा है आपकी NCERT से सिंगल लाइन बाहर नहीं आपको मैं बता देता हूँ, और आपको इतना पढ़ना ही है और इसी तरीके से पढ़ना है तभी ताकि आप जिस जिस चैप्टर में जाएं तब तक आपका दिमाग यहाँ पे घूमता रहेगी हमने ये चीज पढ़ी थी। <clears throat> नेक्स्ट, अब इसके अंदर दो <coughs> पॉइंट मैं आपको बताने जा रहा हूं जिससे पता चलता है कि क्यों प्राइमरी जो कोशिका भित्ति होती है, जो यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, प्राथमिक जो कोशिका भित्ति होती है वो प्रत्यास्थ होती है, क्यों जो <coughs> द्वितीय कोशिका भित्ति जो होती है वो रिजिड होती है। ये सारे पॉइंट जो आप अपने क्लियर करें। अब सुने, प्राथमिक कोशिका भित्ति का जो निर्माण होता है वो किसके थ्रू होता है? वो कणाधान के थ्रू। किसके थ्रू? कणाधान। कणाधान का मतलब छोटे छोटे पार्टिकल्स जो हैं वो आकर के अरेंज, डॉट डॉट छोटे छोटे पार्टिकल्स आकर के अरेंज होते हैं, तो वो फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहती है। बट जो सेकेंडरी Cell Wall का <laughs> जो निर्माण होता है <clears throat> बट जो सेकेंडरी Cell Wall का निर्माण होता है वो किसके थ्रू होता है? वो होता है स्तराधान के थ्रू। किसके थ्रू? स्तराधान, जिसको क्या बोला जाता है? ये क्या है? स्तराधान। फर्स्ट वाला क्या है? कनाधान। कनाधान को बोलते हैं इंटरसेप्शन। स्तराधान को बोला, बोला जाता है एपोजिशन। इस वजह से वो वर्ड मैं यूज नहीं कर रहा हूं, हिंदी में आपको कनाधान बहुत जल्दी समझ आएगा, स्तराधान आपको बहुत जल्दी समझ आएगा। कनाधान का मतलब छोटे-छोटे पार्टिकल्स की फॉर्म में, ताकि वो फ्लेक्सिबिलिटी। स्तराधान मतलब लेयर, स्तर बना लेगा, तो वो रिजिडनेस आ जाएगी। तो वो सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से पढ़ने हैं कि क्यों सेकेंडरी Cell Wall जो होती है वो रिजिड होती है, प्राइमरी वाली क्यों फ्लेक्सिबल होती है। तो I think ये जनरल आपको समझ आया होगा, ठीक है। तो <clears throat> ये था आपके कोशिका भित्ति के रिगार्डिंग जनरल इंट्रोडक्शन, ठीक है। अब जो है इसके अंदर अपने इसकी कुछ स्पेशल पॉइंट्स जो हैं वो पढ़ लेते हैं कि एल्गल Cell Wall वाला जो है मैं यहाँ पे आपको डिफाइन कर देता हूँ, पहले यही लिख देता हूँ मैं एल्गी वाला, ताकि आपको साथ के साथ याद रहे, भूले नहीं। <clears throat> शैवालों के अंदर, किसमें? शैवालों में कोशिका भित्ति किस किस की बनी होती है? उनके अंदर आपको cellulose, cellulose, galactans, mannans and some minerals like calcium carbonate, ये आपको देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट है, बहुत पहले NEET में पूछा जा चुका है और अब आने के चांसेस हैं, ध्यान रखना। इसको अलग से मैंने बता दिया, सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्लियर हो जाने चाहिए। NCERT ने दिया होगा ये <clears throat> इसी चैप्टर के अंदर। तो जनरल आप पूरा कंप्लीट जो है कोशिका भित्ति के बारे में पढ़ चुके हैं। अब थोड़ा सा एडवांस, आप कहेंगे सर एडवांस पढ़ना जरूरी है? हाँ पढ़ना जरूरी है, तब तक, क्योंकि आपको अगर पूरी वनस्पति विज्ञान के अंदर पुष्पीय पादपों की आकार की और पुष्पीय पादपों की जो, अ, पूरी कंप्लीट शारीरिकी जो है, चाहे आप एनाटॉमी लेवल पे चले जाएँ उसके, चाहे आप उसके मॉर्फोलॉजिकल लेवल पे चले जाएँ, या फिर फिजियोलॉजिकल जो है उसके जो जितने भी वर्क हैं वो उन सभी में कोशिका भित्ति कहाँ कहाँ यूज में आती है, वो सारे पॉइंट्स जो है आपको अच्छे से पढ़ने हैं। आप देखें अब <clears throat> ये एक पॉइंट मैं आपको डिफाइन कर चुका हूँ ऑलरेडी कि अलग-अलग रीजन के अंदर यहाँ से फर्दर इलोंगेशन के अंदर ये क्यों जाएगी, इलोंगेशन से फिर फर्दर मैच्योरेशन, यहाँ पे प्राइमरी सेकेंडरी दोनों होती हैं, यहाँ पे सिर्फ क्या होती हैं प्राइमरी, यहाँ पे कौन सी आपको देखने को मिलती है प्राइमरी Cell Wall देखने को मिलती है, ठीक है। इससे कोशिका की वृद्धि को भी आप बताते हो कि कोशिकाओं के अंदर वृद्धि कोशिका की एक्सपेंशन से होती है, ये मैं आपको डिफाइन कर चुका हूं। अब सुनिए अल्ट्रा स्ट्रक्चर, सबसे पहला पॉइंट है अल्ट्रा स्ट्रक्चर। अल्ट्रा स्ट्रक्चर बहुत डीप अगर आप एनालाइज करें, डीप अगर एनालाइज करें, मतलब यहाँ से <clears throat> कोशिका जो इसकी भित्ति है, कोशिका भित्ति, अगर मैं इसको कट लगा करके देखूँ कि कोशिका झिल्ली को छोड़ दीजिए, उसके अलावा मैं यहाँ से इसको कट लगाऊँ, ये क्या किया मैंने, इतना सा इसका पीस निकाल लिया, इसको मैंने फिर फर्दर और ज्यादा ब्रॉड स्पेक्ट्रम पे देखा कि इसके अंदर है क्या क्या, ठीक है। उसको एनालाइज अगर मैं करना चाह रहा हूं कि कई बार होता है कि यहाँ पे सुबेरिन जमा हो जाता है, कई बार होता है यहाँ लिग्निन जमा हो गया, कई बार हो गया कि यहाँ पे क्यूटिन जमा हो गया, लिग्निन, सुबेरिन, क्यूटिन, ये आप पढ़ते हैं क्यूटिकल, जो डेजर्ट मरुद्भिद पादपों के अंदर क्यूटिकल पाई जाती है, मोटी होती है, वो पढ़ते हैं आप। सुबेरिन जो कैस्पेरिन पट्टियों में पाया जाता है, ये सारे जो पॉइंट्स हैं, लिग्निन, स्क्लेरेन्काइमा जो थर्ड नंबर आप पढ़ते हो, जो दृढ़ोत्तक आप पढ़ते हैं, मृदुत्तक होता है, स्थूल कोणोत्तक होता है, और थर्ड नंबर क्या होता है, दृढ़ोत्तक, जिसको स्क्लेरेन्काइमा बोला जाता है। Parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. Sclerenchyma के अंदर आपको लिग्निन का डिपोजिशन देखने को मिलता है। जाइलम के अंदर जो वाहिकाएँ और वाहिनिकाएँ, उनके अंदर लिग्निन के डिपोजिशन की वजह से सर्पिलाकार, वो अलग अलग जो उनके देखने को मिलते हैं, वो क्या होता है, वो लिग्निन होता है। वो है क्या, सुने, जब इसकी मैं अल्ट्रास्ट्रक्चर की बात करता हूं तो इसको कट कर करके आपको शो किया गया है। आप देखें इस अल्ट्रास्ट्रक्चर के अंदर तीन चीजें आपको देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगा? तीन चीजें। एक देखने को मिलेगी इसकी मैट्रिक्स। क्या देखने को मिलेगी? मैट्रिक्स। मैट्रिक्स वही है, सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, वाटर हो जाएगा, पेक्टिन, ग्लाइकोप्रोटीन, सब कुछ आ जाएँगे मैट्रिक्स के अंदर। एक कोशिका के कोशिका के बाहर की जो आधात्री होती है, वो पादप कोशिका के बाहर की आधात्री के अंदर सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, ग्लाइकोप्रोटीन होंगे, उसके अलावा वाटर आपको देखने को मिलेगा, नंबर ऑफ कंपोनेंट्स देखने को मिलेंगे। सेकंड नंबर आपको देखने को मिलेगा सूक्ष्म तंतु। ये तो क्या है? कोशिका की आधात्री, ठीक है। सेकंड नंबर आपको देखने को मिलेंगे माइक्रोफाइब्रिल्स। क्या होंगे? माइक्रोफाइब्रिल्स। ये माइक्रोफाइब्रिल्स क्या होते हैं? सूक्ष्म तंतु। क्या होंगे? सूक्ष्म तंतु। किसके बने होंगे? सेलुलोज के। इन केस ऑफ प्लांट किसके बने होते हैं? सेलुलोज के। In case of plant cellulose, but in case of in case of fungi किसके बने होते हैं? काइटिन। फंजाई में भी तो Cell Wall होती है। ये कहां पे देखना, कवकों के अंदर कैसे बने होते, किसके बने होते हैं? ये काइटिन के बने होते हैं। पादपों में कैसे बने होते हैं? ये सेलुलोज के बने होते हैं। माइक्रोफाइब्रिल्स, अच्छे से याद रखना, ठीक है। <clears throat> थर्ड नंबर जो इसके अंदर आपको पढ़ना है वो है डिपोजिशन, कि यहाँ पर डिपोजिशन किस किस चीज का हो रहा है, क्या क्या जमाव, डिपोजिशन का मीनिंग क्या है? जमाव, किन किन चीजों का जो है यहाँ पे जमा होता है। मैट्रिक्स के अंदर मैं फिर से यहीं पे आपको लिख देता हूँ शॉर्ट के अंदर कि मैट्रिक्स के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलेगा। सेलुलोज आपको देखने को मिल सकता है, मैट्रिक्स के अंदर आपको वाटर देखने को मिल सकता है, मैट्रिक्स के अंदर आपको ग्लाइकोप्रोटीन आपको देखने को मिल सकता है, मैट्रिक्स के अंदर आपको पैक्टिन देखने को मिल सकता है, सिर्फ जनरल जो हेमीसेलुलोज देखने को मिल सकता है, ये है। इसके अलावा क्या है, हेमीसेलुलोज, ठीक है। और अब जमाव की बात करते हैं, सूक्ष्म तंतुओं में मैंने आपको बता ही दिया है, सेलुलोज होगा या फिर काइटिन होगा, ये आपको देखने को मिल रहे हैं। अब आ जाइए जमाव पे, इसमें क्या क्या हो सकता है। इसमें हो सकता है सुबेरिन, क्या होगा, सुबेरिन, या फिर लिग्निन, या फिर क्यूटिन, या फिर सिलिका। आप कहेंगे सिलिका का भी जमाव होता है क्या? हाँ, इक्विसिटम, इक्विसिटम प्लांट पता है टेरिडोफाइटा का, जिसके अंदर सिलिका डिपोजिशन हो जाता है। तो सुबेरिन कहाँ आपको देखने को मिलता है? कैस्पेरियन स्ट्रिप्स में। कहां पर? कैस्पेरियन स्ट्रिप्स। आप कहेंगे कैस्पेरियन स्ट्रिप, कैस्पेरियन पट्टिकाएं जो क्या करती हैं, जो एपोप्लास्ट पाथवे होता है उसको सिम्प्लास्ट में कन्वर्ट करती है। अंतस जो चर्म होती है, एक होती है बाहर की जो एपिडर्मिस और एक इनर साइड के अंदर एंडोडर्मिस। एंडोडर्मिस के अंदर जो कोशिकाएं होती हैं उनकी कोशिका भित्ति के अंदर सुबेरिन का जमाव होता है। उस सुबेरिन के जमाव की वजह से वाटर जो होता है वो सीधा इसकी Cell Wall से ना जाकर के कोशिका के अंदर उसको एंट्री लेनी पड़ती है। तो वो सिम्प्लास्टिक पाथवे सुबेरिन के जमाव की वजह से होता है। कॉर्क की कोशिकाएं, जब कोर कैम्बियम बनती है उसके बाहर जब कोशिकाओं पे सुबेरिन का जमाव हो जाता है, कॉर्क जो किसी भी सब्सटेंस को <laughs> आने जाने नहीं देता, तो वह, वहां आपको देखने को मिलेगा। लिग्निन जो है ये आपको कहां देखने को मिलेगा? स्क्लेरेनकाइमा। स्क्लेरेनकाइमा क्या बोलते हैं इसको? दृढ़ोत्तक। जो सरल उत्तक, जो सरल उत्तक आपको पादपों के अंदर देखने को मिलते हैं, जिसके अंदर मृदुत्तक, सेकंड नंबर स्थूल कोणोत्तक और थर्ड नंबर दृढ़ोत्तक। तो वो दृढ़ोत्तक की जो वॉल्स होती हैं वहां पे आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा जाइलम की जो वाहिकाएं और वाहिनिकाएं हैं, जाइलम, ट्रैकी ट्रैकिड्स इनके अंदर, या फिर वेसल्स जो वाहिनिकाएं होती हैं, वाहिकाएं और वाहिनिकाएं उनके अंदर देखने को मिलता है। क्यूटिन, क्यूटिन लीफ पे, लीफ की जो सरफेस होती है वहां पे आपको क्यूटिन देखने को मिलेगा, ताकि जो ट्रांसपीरेशन है वो कम हो जाए, वाष्पोत्सर्जन कम हो, क्यूटिन वहां पे आपको देखने को मिलता है। सिलिका, ये भी आउटर लेयर पे जो है वो जमा आपको देखने को मिलता है, ताकि रिजिडनेस प्लांट के अंदर आती है। सिलिका आपको कहाँ ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? लीफ पे। और ये कहाँ देखने को मिलेगा? सिलिका, इक्विसिटम प्लांट, कहां पर? इक्विसिटम हॉर्स टेल जिसको बोला जाता है, जिसको क्या बोला जाता है, हॉर्स टेल। टेरिडोफाइटा का प्लांट है ये, इक्विसिटम, अच्छे से याद रखना, आगे जाकर के फिर आपको पढ़ना है <clears throat> इन डिटेल इक्विसिटम के बारे में भी। तो आई थिंक ये आपको जनरल समझ आया होगा किसके रिगार्डिंग, ये पूरी अल्ट्रा स्ट्रक्चर जो बताइए कि इसके बाहर जब अपने बात करेंगे, ये पीस जब आप इसका कट करोगे तो इस पीस के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, तीन चीजें कि आपको कुछ ना कुछ आधात्री पदार्थ देखने को मिलेंगे, कुछ माइक्रोफाइब्रिल्स देखने को मिलेंगे, कुछ डिपोजिशन, ये सभी का जमाव आपको देखने को मिलेगा कोशिका भित्ति में। सुबेरिन का जमाव होता है कैस्पेरियन स्ट्रिप में, सुबेरिन का जमाव होता है कोर कोशिकाओं में, लिग्निन का जमाव जो होता है वो स्क्लेरेन्काइमा दृढ़ोतक के अंदर होता है, और जाइलम एंड ट्रैकिड्स वेसल्स के अंदर भी आपको लिग्निन के जमाव के कारण डिफरेंट डिफरेंट टाइप की शेप्स आपको देखने को मिलती है। क्यूटिन का जमाव पत्तियों के ऊपर आपको देखने को मिलेगा, सिलिका का जमाव इक्विसिटम की जो बाहर आउटर लेयर होती है उस पर आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा भी नंबर ऑफ, अ, जो है पार्ट्स हैं जो आपको पढ़ने, बट स्टिल मेरा कंसर्न अब किससे है, मेरा कंसर्न अदात्री में तो ये समझ आ ही गया सीधा प्रेजेंट होता है, मेरा कंसर्न है सूक्ष्म तंतुओं से, ये भी आपको मैंने बता दिया है। अब मेरा कंसर्न क्या है, इन सूक्ष्म तंतुओं से। आप कहेंगे सूक्ष्म तंतुओं से क्या कंसर्न है, आप समझें अच्छे से, आगे लेके चल रहा हूं मैं इसको कोशिका भित्ति को। नेक्स्ट, <clears throat> सूक्ष्म तंतुओं से सुनिए, स्टार्टिंग के अंदर, स्टार्टिंग के अंदर ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये रिप्रेजेंट कर रहा है एक स्टोमेटा को। किसको रिप्रेजेंट कर रहा है ये, एक स्टोमेटा को। आप कहेंगे सर क्या बनाया है ये, अब समझ आया? स्टार्टिंग के अंदर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एक स्टोमेटा को रिप्रेजेंट कर रहा है। बीन शेप मैंने यहाँ पे स्ट्रक्चर बना दी है, क्या बना दी है, बीन शेप्ड स्ट्रक्चर। इसके बाहर, इसके बाहर आपको कौन सी सेल्स देखने को मिलती हैं, सहायक कोशिकाएं, क्या बोलते हैं, सब्सिडरी सेल्स, सहायक कोशिकाएं देखने को मिलती हैं इसके बाहर। एक स्टोमेटा के बाहर कौन सी कोशिकाएं आपको देखने को मिलेगी, सहायक कोशिकाएं। एक रफ मैंने डायग्राम बनाया है, इसको बोलते हैं द्वार कोशिकाएं, गार्ड सेल। क्या बोलते हैं इसको, द्वार कोशिकाएं, गार्ड सेल बोला जाता है, द्वार कोशिकाएं, ठीक है। इन द्वार कोशिकाओं की जो कोशिका भित्ति जो होती है, इन द्वार कोशिकाओं की कोशिका भित्ति के अंदर, मैं कोशिका भित्ति बता रहा हूं, मेरे को, मेरा वर्क ये नहीं है कि आपको अभी मैं स्टोमेटा की ओपनिंग क्लोजिंग बताऊं। मेरा कंसर्न क्या है कि जो सूक्ष्म तंतु जो हैं वो सूक्ष्म तंतु कैसे यहाँ पे प्रेजेंट होंगे, वो सूक्ष्म तंतु का वर्क क्या है। आप सुने, स्टार्टिंग के अंदर जब सूक्ष्म तंतु यहाँ पे अरेंज होते हैं, यहाँ अरेंज होते हैं, वो आपको कैसे देखने को मिलते हैं, वो लेंथ के अंदर देखने को मिलते हैं। कैसे होते हैं, लेंथ के अंदर, ऐसे ऐसे सूक्ष्म तंतुओं का जमाव होता है। आप कहेंगे सूक्ष्म तंतुओं का जमाव ऐसे होगा तो स्टोमेटा कह रहा था क्लोज, स्टोमेटा कह रहा था क्लोज। अब यही जो सूक्ष्म तंतुओं का जमाव जो है, ये कैसा है स्टोमेटा, ये स्टोमेटा ओपन स्टोमेटा मैंने यहाँ पे दिखाया है। एक रफ डायग्राम ही बना रहा हूं मैं आपको, ऐसा नहीं है कि हार्ड एंड फास्ट, वैसे तो रफ डायग्राम भी थोड़ा सही है। ये, ये नेक्स्ट लेयर ऑफ सेल्स आपको देखने को मिलेगी। ये क्या है, ओपन, ये ओपन स्टोमेटा। यहां पर जो सूक्ष्म तंतु आपको देखने को मिलते हैं वो कैसे हो जाते हैं, ये क्या है? सूक्ष्म तंतु, माइक्रोफाइब्रिल, जो कोशिका भित्ति में देखने को मिलते हैं। स्टार्टिंग के अंदर ये लॉन्गिट्यूडनली अरेंज होते हैं, ऐसे लंबवत ऐसे देखने को मिलते हैं। जब जो क्या होता है इसका स्टोमेटा क्या होता है? बंद, रंध्र क्या होते हैं? बंद। जब ये यहाँ पे रेडियल अरेंज हो जाते हैं, क्या होते हैं? रेडियल जब अरेंज हो जाते हैं तो स्टोमेटा क्या हो जाता है? ओपन। स्टोमे देखें आप स्टार्टिंग के अंदर ये कैसे थे? ऐसे। जब ये रेडियली अरेंज हो गए तो स्टोमेटा कैसा हो गया? ओपन। समझ आ रही बात? ये पॉइंट आपको अच्छे से, सूक्ष्म तंतुओं का काम पूरा कहीं नहीं आएगा, बस यही आएगा। NCERT चैप्टर नंबर 11, वाष्पोत्सर्जन की जो प्रक्रिया है उसके अंदर एक पैराग्राफ के अंदर पूरा बताया हुआ है कि माइक्रोफाइब्रिल्स कैसे वर्क करते हैं और माइक्रोफाइब्रिल्स है क्या, ये तो पता होना चाहिए। प्रेजेंट कहाँ होते हैं, वहां पे आपको कहीं नहीं दिया कोशिका भित्ति के अंदर माइक्रोफाइब्रिल होंगे, ऐसे अरेंज होंगे, वो नहीं बताया, बस इतना बताया कि सूक्ष्म तंतु होते हैं जो पहले कैसे होते हैं, लॉन्गिट्यूडनली अरेंज होते हैं, बाद में रेडियली अरेंज हो जाएंगे, जिससे स्टोमेटा ओपन हो जाए। होते कहाँ हैं तो उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि क्या है ये कोशिका भित्ति के अंदर मिलने वाली संरचना है। जैसे जैसे इन गार्ड सेल के अंदर, इन गार्ड सेल के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, अब सीखिए कॉन्सेप्ट। इस गार्ड सेल के अंदर प्रेजेंट होता है क्लोरोप्लास्ट। क्या प्रेजेंट होता है? क्लोरोप्लास्ट। और क्लोरोप्लास्ट की वजह से ये क्या बनाती है? फूड। क्या बनाती है? फूड। जैसे ही फूड बनाती है तो इनके अंदर ग्लूकोज क्या होगा? बढ़ेगा। ग्लूकोज क्या होगा? बढ़ेगा। और ग्लूकोज क्या होती है? ग्लूकोज बढ़ेगा, मतलब कणों की संख्या क्या हो रही है? कणों की संख्या क्या हो रही है? इंक्रीज हो रही है। कणों की संख्या, आप कहेंगे सर सीधा आप कहां पहुंच गए, कणों की संख्या क्यों वर्ड यूज किया? ग्लूकोज यहां पे बढ़ रहा है, ग्लूकोज यहां पे बढ़ रहा है तो कोशिका के अंदर जो परासरण है उसका वो चेंज हो रहा है। जब कणों की संख्या बढ़ेगी, जब कणों की संख्या बढ़ेगी तो इसका ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होगा? बढ़ता जाएगा। ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ेगा ना, कणों की संख्या से ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ता है। कहेंगे सर ऐसे कैसे बढ़ता है, आप तो गलत बोल रहे हैं। बिल्कुल सही बोल रहा हूँ, Chemistry कभी पढ़ी है? Pi is equal to C R T, solution chapter, कणों की संख्या पे निर्भर करता है परासरण। Pi is equal to C R T, colligative property, कणों की संख्या से वेपर प्रेशर के अंदर लोअरिंग वेपर प्रेशर, वो सारे कॉन्सेप्ट वहां पे आपने पढ़े होंगे। पढ़े हैं नहीं पढ़े? कभी भी फंसो इस कॉन्सेप्ट में तो याद रख लेना, परासरण जो होता है वो कणों की संख्या के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। परासरण, कणों की संख्या बढ़ रही है तो मतलब यहाँ पे ओपी क्या हो रहा है? बढ़ रहा है। अब ओपी बढ़ रहा है तो मतलब पानी इसके अंदर क्या हो रहा है? कम हो रहा है। पानी क्या है इसके अंदर? कम, कणों की संख्या, तो ये क्या करेगा? बाहर से वाटर इंटेक करना स्टार्ट करेगा। वाटर इंटेक करना स्टार्ट करेगा तो सेल टर्जिड, सफीती इसके अंदर आना, और सफीती आना स्टार्ट होगी तो लंबवत जो प्रेजेंट थे वो कैसे हो जाएंगे? रेडियल। रेडियल प्रेजेंट होते ही क्या हो जाएगा? Stomata open. दूसरा कॉन्सेप्ट बता दिया है मैंने आपको वाष्पोत्सर्जन वाला, जो चैप्टर नंबर 11 के अंदर उसी पैराग्राफ में लिखा हुआ है। और आपको बता दूं NEET एग्जाम के अंदर दो बार क्वेश्चन आए थे, एक बार क्वेश्चन आया था आपका सूक्ष्म तंतुओं को लेकर के और दूसरा आया था सफीती दाब को लेकर के, दोनों बता दिए मैंने। NEET एग्जाम के अंदर आप पिछले पांच छह सालों के पेपर जब निकालेंगे ना, उन पेपर्स के अंदर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि कैसे ये लंबवत जो होते हैं वो फर्दर रेडली हो जाते हैं, रेडली अरेंज होंगे और स्टोमेटा ओपन हो जाता है। एक बार तो यही पूछा था, नेक्स्ट ईयर सेम पैराग्राफ से क्वेश्चन पूछा गया जिसके अंदर स्फीति दाब वाला कॉन्सेप्ट कि turgor pressure is responsible for the opening of stomata. ठीक है, तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो जाने चाहिए। यहाँ पे मैंने दूसरा पॉइंट <coughs> जो डिफाइन किया वो कौन सा था? टर्गर प्रेशर। कौन सा? सफीत दाब। सफीत दाब बोलते हैं आप उसको। I think ये आपको क्लियर हुआ होगा।
ठीक है, I think, अ, <clears throat> ये पॉइंट जो आपको सूक्ष्म तंतुओं वाला क्लियर हुआ होगा कि कैसे सूक्ष्म तंतु क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों पढ़ना जरूरी है इनको। आपकी NCERT ने तो कोशिका भित्ति की चार लाइन लिख करके छोड़ दी है, पर ये आपको पढ़ना जरूरी है। तो ये कॉन्सेप्ट आप वहां से जाकर के क्लियर कर लें अच्छे से कि स्टोमेटा की ओपनिंग क्लोजिंग, क्लोजिंग में कैसे ये जो है हेल्प करता है। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट जो आपको इसके अंदर पढ़ना है, अच्छे से एनालाइज करें कि यहाँ पर अब एक कोशिका से दूसरी कोशिका के अंदर <clears throat> एक कोशिका से दूसरी कोशिका के अंदर जो आदान प्रदान होगा, आप कहेंगे कि सब्सटेंसेस जो है वो कैसे आएंगे जाएंगे, तो जीव द्रव्य तंतु इनके अंदर क्या देखने को मिलते हैं, जीव द्रव्य तंतु, जिनको प्लाज्मोडेस्मेटा, प्लांट सेल के अंदर जो कनेक्शन होते हैं कोशिका और कोशिका के बीच में वो क्या होते हैं, प्लाज्मोडेस्मेटा। क्या बोलते हैं उनको, जीव द्रव्य तंतु। अब सुने, प्लाज्मोडेस्मेटा को आपको पढ़ना है, गर्तों को पढ़ना है। गर्त मतलब जो बीच में, अ, जो वाहिकाएं और वाहिनिकाएं जो प्रेजेंट होती है उनमें जो लेटरल कंडक्शन होता है, जो आपस में कंडक्शन होता है, जाइलम जानते हो, जाइलम, जाइलम जो प्लांट के अंदर, अ, क्या करता है, अ, वाटर का कंडक्शन करता है। जाइलम जल का, फ्लोएम फल का। याद रखने का तरीका सिंपल है कि जाइलम जल का, फ्लोएम फल का। तो जाइलम जो वाटर कंडक्शन जो लेटरल करता है वहां पे पोर प्रेजेंट होते हैं। ये एक पाइप, एक वाहिका, दूसरी एक वाहिका, एक वाहिनिका, वाहिका, तो इनके में जो लेटरल कंडक्शन होता है वो कैसे होता है, कुछ भी सब्सटेंसेस आना जाना वहां पे प्रेजेंट होते हैं गर्त। क्या प्रेजेंट होते हैं, गर्त। तो वो गर्तों का <laughs> उन गर्तों का निर्माण भी किससे होता है, कोशिका भित्ति से। अब देख लें, मैं यहाँ पे पॉइंट मेंशन कर देता हूं जो आपको पढ़ने हैं, कौन कौन से हैं। <clears throat> एक आपको पढ़ना है इसके अंदर गर्त, क्या पढ़ना है, गर्त, जिनको क्या बोलते हैं, पिट्स। ठीक है, सेकंड इसके अंदर आपको पढ़ना है प्लाज्मोडेस्मेटा, जीव द्रव्य तंतु। क्या है, जीव द्रव्य तंतु, प्लाज्मोडेस्मेटा। ठीक है, थर्ड जो आपको इसके अंदर पढ़ना है कैविटीज। अब कैविटी कौन कौन सी, साइजिजीनस, लाइसिजी, लाइसिजीनस। थर्ड पढ़ना है इसके अंदर गुहा, जो गुहा का निर्माण होता है वो कैसे होता है। ठीक है, और लास्ट है इसके main फंक्शंस। लास्ट जो इसके अंदर आपको देखना है वो क्या है, इनके फंक्शंस। तो I think, अ, गर्त जो है, जीव द्रव्य तंतु जो है, कैविटी और फंक्शन लास्ट फाइव मिनट्स का जो आपका रहता है <clears throat> वो अपने नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। आज के लिए I think इतना सफिशिएंट होगा कि इन सभी को जहां जहां कनेक्ट कर करके पढ़ाया है वहां वहां आपको अच्छे से कनेक्ट कर करके पढ़ना ही है। चैप्टर नंबर फाइव के अंदर आपको दिया हुआ इसका रीजन वाला पॉइंट जो आपको बताया है, विभज्योतकी क्षेत्र, इसका दीर्घीकरण क्षेत्र और इसका परिपक्वन क्षेत्र। चैप्टर नंबर 11 के अंदर इसका सूक्ष्म तंतु और टर्गर प्रेशर वाला जो पॉइंट बताया वो आपको क्लियर होना चाहिए। चैप्टर नंबर 15 के अंदर page number I think one two three, तीसरा थर्ड नंबर पेज नीचे से लास्ट पैराग्राफ के अंदर वहां पर भी डिफाइन किया हुआ है प्लाज्मोडेस्मेटा वाला पॉइंट और इसका विभज्योतकी क्षेत्र वाला जो है विभज्योतकी दीर्घीकरण और इसका परिपक्वन क्षेत्र, तो वो भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए। तो जहां जहां से ये सारे पॉइंट्स आपको बताए गए, डिफाइन किए गए, अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो कोशिका भित्ति के अंदर आपको इतना ही पढ़ना है। पहले आज आपको जो बताया वो पूरा ब्रीफ कर देता हूँ, जल्दी से देख लें इसको। स्टार्टिंग के अंदर ससीम के अंदर की कोशिका को कोशिका को तीन भागों में बांटा, जिसमें बाह्य आवरण, कोशिका द्रव्य और केंद्रक। केंद्रक के तीनों पार्ट पता होने चाहिए। बाह्य आवरण में ग्लाइकोकैलिक्स आप you bacteria के अंदर पढ़ चुके हैं, कोशिका भित्ति आज बता चुका हूँ, सेल मेम्ब्रेन कल पढ़ेंगे। कोशिका द्रव्य, ट्रोफोप्लाज्म, हाइलोप्लाज्म। ट्रोफोप्लाज्म को दो पार्ट्स में डिवाइड किया, कोशिका अंगक और नेक्स्ट इसका क्या है, अंतर्विष्ट पिंड। कोशिका अंगक में माइटोकॉन्ड्रिया आ गया, गोल्जी बॉडी आ गया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जितने भी सेल के जितने भी सेल ऑर्गेनल्स हैं वो सारे आप मैंने यहाँ लिख दिए, वो अपने वन बाय वन पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट अंतर्विष्ट पिंड, संचित पदार्थ, उत्सर्जित पदार्थ और स्रावी पदार्थ। थर्ड नंबर स्रावी पदार्थ। इन तीनों को क्या करना है, अच्छे से एनालाइज करना है। यहां से ऐसा कोई डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं बनता, ये आपके समझने के लिए कि कोशिका के कोशिका द्रव्य में और क्या मिलेगा। main आपको जो पढ़ना है वो पूरा कंप्लीट यही है, ठीक है। फिर फर्दर इसके बाद नेक्स्ट जो डिस्कस किया कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति में कोशिका भित्ति का निर्माण कैसे होता है, प्राइमरी Cell Wall कैसे बनेगी, सेकेंडरी Cell Wall कैसे बनेगी, कणाधान और स्तराधान अगर आपको अच्छे से पता है तो आप बता सकते हैं कि सेकेंडरी क्यों रिजिड होती है, प्राइमरी क्यों फ्लेक्सिबल होती है, और प्राइमरी प्राइमरी के फ्लेक्सिबल होने के पीछे फायदे कितने हैं वो भी मैंने आपको बता दिया कि सेल एलोंगेट हो सकती है और फिर फर्दर परिपक्वन के अंदर जा सकती है। वो सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। उसके अलावा फ्रेगमोप्लास्ट के बारे में जो बताया था वो भी आपको अच्छे से पता होना, फ्रेगमोप्लास्ट वो अच्छे से पता होना चाहिए। <clears throat> फिर फर्दर ये दीर्घीकरण ये सभी क्षेत्रों के बारे में और अल्ट्रा स्ट्रक्चर, अल्ट्रा स्ट्रक्चर के अंदर suberin, lignin, cutin and silica, ये सभी के जो डिपोजिशन होता है क्या क्या इनको कहाँ कहाँ देखने को मिलता है वो सारे पॉइंट्स आपको पता होना चाहिए, क्योंकि कोशिका भित्ति में ही ये सारे डिपोजिशन होते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कैस्पेरियन स्ट्रिप्स वाला, चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर आपको दिया हुआ है, जहां पे आपको monocot root and dicot root को डिफाइन किया हुआ है। उस डाइकोट रूट के अंदर अराउंड जो है सिक्स सेवन नंबर लाइन के अंदर कैस्पेरियन स्ट्रिप एंडोडर्मिस के अंदर प्रेजेंट होती है, वो लिखा हुआ है, सुबेरिन की बनी होती है, डायरेक्टली वाटर को जाने नहीं देती। इसी का कनेक्शन चैप्टर नंबर इलेवन के अंदर एपोप्लास्ट पाथवे और सिम्प्लास्ट पाथवे के अंदर डायग्रामेटिकली जो है डिफाइन किया हुआ है, तो वो आप अच्छे से <coughs> देख लें, ठीक है। <coughs> तो I think ये आपको समझ आया होगा। इसके बाद डिफाइन किया था स्टोमेटा की ओपनिंग एंड क्लोजिंग के बारे में कि स्टोमेटा जो होता है वो कैसे जो है क्लोज होता है, क्लोज कंडीशन के अंदर क्या देखने को मिलेगा और ओपन कंडीशन के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। ये पॉइंट जो मैंने यहाँ पे डिफाइन किया था कि ओपन कंडीशन के अंदर ये कैसे होते हैं, रेडली अरेंज हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं, रेडली अरेंज हो जाते हैं, ऐसे पूरा कंप्लीट। और यहाँ पे सफीती दाब क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा।
स्फीति दाब क्या हो जाएगा? इंक्रीज। यहाँ पे ये स्टोमेटा क्या है? ओपन, स्टोमेटा ओपन, बट इस कंडीशन के अंदर स्टोमेटा क्या था पहले? स्टोमेटा क्लोज। तो ये सारे point regarding to stomata opening and closing I think आपको समझ आए होंगे। तो आज के लिए इतना ही। Okay, thank you.